सो हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का Kshitij बैच में। क्या हाल चाल है भाई सब लोगों के? आ, बच्चे हम लोग reagents पढ़ रहे थे, reagents का एक और पार्ट ये लेकर आए हैं। उसमें हमने reducing reagents के बारे में बात की थी, अब हम इसको ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट के बारे में हम लेकर जाएंगे। तो आप आराम से, वो लेक्चर अलग था, वो रिड्यूसिंग के बारे में था, जिन्होंने वो नहीं देखा कोई बात नहीं, ये देख सकते हो आप, है ना, आराम से देख सकते हो, आ, मगर वो भी देख लेना, वो भी देख लेना बाद में। तो पहले हम अब यहाँ पर शुरू करने वाले हैं क्या, oxidising reagents हम शुरू करने वाले हैं कि कैसे oxidising reagents काम करते हैं, वो सारी बात देखेंगे, ठीक है। उम्मीद करता हूँ बढ़िया से मन लगा के, है ना, एग्जाम की तरफ बढ़ रहे होंगे एक अच्छी पॉजिटिव माइंडसेट के साथ, एक, है ना, अच्छे माइंडसेट के साथ, रेदर देन कि डर लग रहा है, नहीं भाई, है ना, वो जो डर है ना वो भी उन्हीं लोगों को लग रहा है जो जिम्मेवार हैं, जो थोड़े से रिस्पॉन्सिबल हैं, जो एग्जाम को लेके सीरियस है। तो वो उस डर से भी, मतलब उस डर से भी नहीं डरना कि ये क्यों टेंशन क्यों हो रही है, पेट में थोड़ा सा, है ना, कि गुदगुदी सी क्यों होती है, कि अरे घबराहट सी क्यों हो रही है। तो वो जिम्मेवार लोगों को ही होती है, जो रिस्पॉन्सिबली तैयारी कर रहे हैं उन्हीं लोगों को होती है। तो कोई बात नहीं, वो भी एक पार्ट है, उसको भी एंजॉय करना है और पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आगे लेक्चर की तरफ बढ़ना है, एग्जाम की तरफ बढ़ना है, अपनी पढ़ाई की तरफ बढ़ना है। शुरू करते हैं लेक्चर हमारा, आराम से सुनिए, समझिए, नोट्स बनाइए, तरीके से आगे बढ़ेंगे। देखो भाई क्या क्या चीजें पढ़ने वाले हैं सर हम इसमें। सबसे पहले एक छोटा सा पार्ट हमारा reducing रिएजेंट का रह गया था, ऑक्सीजन रिमूवल reducing रिएजेंट। इसमें हमें Clemmensen and Wolff Kishner reducing reagent पढ़ना है, उसके बारे में हम देखेंगे। Then बच्चे ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट के बारे में हम देखेंगे। सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन लेंगे, है ना, सबसे पहले इनका इंट्रोडक्शन लेंगे कि क्या क्या चीजें आपको इसमें पढ़नी है, है ना, कौन कौन से ऑक्सीडेशन आप पढ़ाने वाले हो सर। अल्कोहल का बहुत इंपॉर्टेंट है, एल्कीन का और कीटोन का, ये ऑक्सीडेशन हम देखने वाले हैं, ठीक है। Then उसके बाद हमारे ये ऑक्सीडेशन होंगे अल्कोहल का, इसमें एक होगा क्रोमियम बेस्ड होंगे, ठीक है, क्रोमियम बेस्ड हमें देखने हैं बच्चे, और एक मैग्नीज बेस्ड MnO2 KMnO4, ये इंपॉर्टेंट पड़ जाता है, तो एक अलग से हेडिंग इसकी डाल ली है। उसके बाद ऑक्सीडेशन ऑफ एल्कीन और ऑक्सीडेशन ऑफ कीटोन, इनके अंदर भिन्न भिन्न प्रकार के अलग अलग reagents आते जाएंगे। जस्ट हमें अगर काम भी पता होगा, जैम में तो इतना होता है कि आप अगर उस रिएजेंट का नाम जानते हो और उसका काम जानते हो कि ये क्या करने वाला है, तो भी आपका बात बन जाएगी। तो पहले हम फोकस करते हैं, सारे reagents जान लें, पहचान लें, सब हमारे नज़र में हो जाए, तो फिर आराम से चीज़ें सोल्व हो जाएंगी। और एक पार्ट है, है ना, एक पार्ट है जो organic chemistry को जोड़ता है। मान लो एक आ, अल्कोहल का ऑक्सीडेशन, एक ऐसा रिएजेंट दे दिया जो एल्डिहाइड बना रहा है और फिर आगे कोई भी रिएक्शन करा रहा है, उसमें मान लो विटिग रिएक्शन करवा रहा है, उससे एल्कीन बना रहा है, वो बात की बात है। मगर अगर हमें यही नहीं पता है कि इस अल्कोहल को एल्डिहाइड में लेकर गया कौन, ये वाला रिएजेंट, तो गड़बड़ हो जाएगी ना, इसलिए reagents पढ़ना इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करते हैं, पहला हमारा टॉपिक क्या है आइए देखते हैं। तो पहला हमारा ये है ऑक्सीजन रिमूवल reducing रिएजेंट, जो एक बचा था reducing रिएजेंट वो हम देख लेते हैं।
यहाँ पर बेसिकली क्या होता है, कार्बोनिल सिस्टम, जैसे सी डबल बॉन्ड ओ होता है ना, कार्बोनिल सिस्टम होता है, तो वो सी ओ हटके सी एच टू लग जाता है। बेसिकली क्या होता है, ये आपका क्या है, कार्बोनिल है, यहाँ से ये क्या बन जाता है, ये सी एच टू ही बन जाता है। क्या बन जाता है, सी एच टू बन जाता है। तो ये वाले हमारे पास दो रिडक्शन मेजरली हमें पढ़ने हैं, ये ध्यान रख लेना। इसको करने के लिए हमारे पास दो रिडक्शन होते हैं। एक रिएजेंट होता है क्या, एक होता है जेड एन एच जी और एसिडिक मीडियम एच सी एल लिया जाता है। इसका नाम क्या है भाई, इसका नाम है सर क्लीमेंसन रिडक्शन, ठीक है, नाम भी ध्यान रख लेना। ये डायरेक्ट रिएक्शन आ जाती है, है ना, पेपर में आई हुई है क्लीमेंसन रिडक्शन, इसे बच्चे कहा जाता है, बोलो हाँ या ना, क्लीमेंसन रिडक्शन इसे कहा जाता है। देन उसके बाद एक हमारे पास होता है क्या, वोल्फ किश्नर, है ना, वो होता है N H two, N H two और यहाँ पर बेसिक मीडियम प्रोवाइड किया जाता है ओ एच नेगेटिव। हो सकता है आपको N H two, N H two की जगह वो एन टू एच फोर भी दिखा सकता है, तो भी हम समझ जाएंगे। इसे बच्चे कहा जाता है क्या, वोल्फ किश्नर रिडक्शन, ठीक है, बोलो हाँ या ना। अब यहाँ पर सिंपल सा है, ये बस क्या करता है, ये ध्यान रखना है आपको, छोटी छोटी बातें ध्यान रखनी है कि ये सी डबल बॉन्ड ओ है ना, जैसे कि अगर हम बात करें Z N H G C L की अगर हम बात कर रहे हैं, ये हम ले रहे हैं पर्टिकुलरली, तो यहाँ पर ध्यान रखना ये आपके एल्डिहाइड और कीटोन को तो हटा देता है, एल्डिहाइड को कर देगा, कीटोन को कर देगा, मगर बच्चे ध्यान रखना ये एसिड को नहीं करता, ना ही आपका वोल्फ किश्नर भी नहीं कर पाता, एसिड को ये नहीं कर पाते हैं। ये छोटी सी बात आपको ध्यान रखनी है। मान लो मैं आपके पास एक क्वेश्चन लेता हूं, है ना, हमने एक क्वेश्चन लिया, लेट सपोज ये हमारे पास क्वेश्चन है, ये एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आराम से समझो, है ना, क्या आपने पढ़ा है, क्या वहां से आपने तात्पर्य निकाला था, वो देखो एक बारी। ये है Z N H G C L, ठीक है, ये क्या करता है, एसिड को नहीं रिड्यूस करता और बेसिकली क्या है, ऑक्सीजन रिमूवल है, ठीक है, ऑक्सीजन रिमूवल है, क्लीमेंसन रिडक्शन होगी, यानी कि ये एसिड को कुछ नहीं करेगा, कीटोन को करेगा, एसिड की तरफ ये नहीं जाता है। ये बच्चे कहाँ जाता है, कीटोन की तरफ जाता है। तो यहाँ पर इधर से हमारा क्या प्रोडक्ट बनेगा, हमारा प्रोडक्ट बनेगा ये डबल बॉन्ड ओ वहां से हटकर क्या बन जाएगा, एच बन जाएगा, ऑक्सीजन रिमूवल रिड्यूसिंग रिएजेंट हम देख रहे हैं। तो यहाँ पर ये इधर बन गया और यहाँ पर ऐसे का ऐसा आपका क्या एसिड बन गया, बोलो हाँ या ना। फिर आता है बच्चे आपके पास क्या, B H three. B H three क्या है, एक इलेक्ट्रोफिलिक हाइड्राइड डोनर है। क्या है बच्चे, एक इलेक्ट्रोफिलिक हाइड्राइड डोनर है। ये कहां पर करता है, जो ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक, जैसे कि ये हमने आपको देखा था बी एच थ्री एसिड के लिए बहुत ज्यादा सेलेक्टिव होता है, तो ये एसिड को रिड्यूस करता है। भाई ये बातें तो पता होंगी आपको, हमने पिछले ही लेक्चर में देखी है।
तो कोई बात नहीं, अभी बस ये जस्ट एक कीटोन को नहीं करेगा, ये कीटोन को नहीं करेगा, ये ध्यान रखना। यहाँ पर क्या आया, यहाँ पर ये कार्बन इधर पहुंच गए हम, इस कार्बन पे अब आप क्या जोड़ दोगे, ओ एच जोड़ दोगे, बोलो हाँ या ना। N A B H four, ये आपको पता है, ये एक न्यूक्लियोफिलिक हाइड्राइड डोनर है, ये इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पे जाएगा, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर आपका क्या है, कीटोन है सर, तो ये कीटोन को लपेटेगा। तो भैया एक क्वेश्चन से हमने कितनी सारी चीजें देख ली हैं। ये होती है reagents का इंपॉर्टेंस, ये ध्यान रखना। ये तीनों प्रोडक्ट अलग-अलग हैं, तीनों प्रोडक्ट अलग-अलग हैं, तीनों reagents हमने अलग-अलग ली हैं, तो इस तरीके से कहानी आगे लेकर चलनी है। क्लियर है, कोई समस्या नहीं आएगी, मगर आपको थोड़ा बेसिक बेसिक चीजों को फॉलो करना है, बेसिक बेसिक चीजों को समझना है, कॉन्फिडेंस रखना है, है ना, याद करने की कोशिश करनी है। पहले ही देख के छोड़ देना एक गलत बात हो जाएगी। कॉन्फिडेंस रखना है, समझने की, याद करने की कोशिश करनी है। अब मैं आपको थोड़ा सा ये भी बता देता हूँ, वोल्फ किश्नर के बारे में भी हम बात कर लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है बच्चे। N H two, N H two और यहाँ पर बच्चा क्या ओ एच नेगेटिव हो सकता है, ये ऐसा ना दिख दिखकर ये ऐसा दिख जाए N two H four O H negative, या फिर कोई और बेसिक मीडियम भी दे सकता है। जैसे कि ये भी यही काम करेगा। मान लो आपके पास ये रिएक्शन है, है ना, आपके पास ये रिएक्शन है, तो यहाँ पर ये भी एसिड को कुछ नहीं करेगा, एसिड को नहीं करेगा। इधर हम एन एच टू ले रहे हैं, एन एच टू ले रहे हैं, और इधर क्या ले रहे हैं, ओ एच नेगेटिव ले रहे हैं। तो यहाँ पर ये क्या करेगा, हमारे कीटोन को ही करेगा, एसिड को ये रिड्यूस बच्चे नहीं करेगा। क्लियर है। इसका मैकेनिज्म मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगा, मैकेनिज्म इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आइए एक बार इसका मैकेनिज्म देख लेते हैं, क्योंकि इसके मैकेनिज्म से डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है, इसके मैकेनिज्म से डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकते हैं। देखो भाई, यहां पर मान लो हमारे पास ये कीटोन है, यहां पर ये कीटोन है, और यहां पर हमने इस तरीके से ये reagents यहां पर डाला, इस तरीके से हमने ये reagents डाला, क्या N H two, N H two और ओ एच नेगेटिव, ठीक है, इस तरीके से हमने डाला। अब यहां पर कहानी क्या चलेगी, यहां पर कहानी क्या चलेगी, एन एच एच, यहां पर ये एन एच टू इस तरीके से है। तो इधर सबसे पहले ये एक रिएक्शन आपको दिखानी है। सबसे पहले यहां पर क्या होता है, ये आपका एच टू ओ बाहर जाएगा, तो इधर से आप क्या प्रोडक्ट दिखाओगे, इधर से आप दिखाओगे नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के साथ यहाँ पर एन एच और एक और एच, इस तरीके से आपने दिखा दिया। क्लियर है भाई। अब यहां पर बच्चे क्या है, ओ एच नेगेटिव प्रेजेंट है, समझ लो, समझ लो, बहुत प्यार से आपको समझ में आएगा। इधर ये प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करेगा, ये डबल बॉन्ड यहाँ, ये सिंगल बॉन्ड यहाँ पर नेगेटिव चार्ज बनेगा, प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करेगा, नेगेटिव चार्ज बनेगा, नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस करके यहाँ पर एक नेगेटिव चार्ज देगा। तो इधर आपके पास क्या बन गया, इधर आपके पास एच टू ओ बाहर निकल गया क्योंकि उसने प्रोटॉन ले लिया। अब यहाँ पर नाइट्रोजन है, यहाँ नेगेटिव चार्ज है, इधर क्या है बच्चे, नेगेटिव चार्ज, ये क्या है हमारा नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर डबल बॉन्ड एन और एच।
ठीक है भाई। अब यहाँ पर H2O प्रेजेंट है तो ये नेगेटिव चार्ज इधर से प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करके एक हाइड्रोजन यहाँ पर आ गया, ठीक है। पहला हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन आएंगे, पहला हाइड्रोजन बच्चे आ चुका है, ये नाइट्रोजन, ये डबल बॉन्ड N और ये हाइड्रोजन, और यहाँ पर हमारा क्या एक H आ गया, ठीक है। अब वापिस से क्या होगा, OH नेगेटिव है, है ना, H2O से H ले लिया तो OH नेगेटिव बन गया, ये फिर से इस प्रोटॉन को खाएगा, इस प्रोटॉन को खाएगा, यहाँ पर ये फिर यहाँ पर शिफ्ट होएगा और ये नेगेटिव यहाँ पर, ठीक है। तो हमारा क्या बना, हमारा ये बना, एरो को देखा करो ध्यान से, इधर नाइट्रोजन, इधर ट्रिपल बॉन्ड N और इधर नेगेटिव चार्ज, ठीक है। अब ये ट्रिपल बॉन्ड N निकल गया है, इसको सॉरी इसको इस तरीके से हम करेंगे, यहाँ से क्या हुआ, ये देखो ये N निकल गया यहाँ से, ये वाला जो बॉन्ड टूटा है, ये बॉन्ड टूटा है तो यहाँ से N2 निकला, N2 निकला तो हमारा यहाँ पर एक नेगेटिव चार्ज बना, यहाँ पर H बना, इधर वापस से पानी का मॉलिक्यूल होगा बच्चे, इसके प्रोटॉन से, इस पानी के मॉलिक्यूल से प्रोटॉन को ले लिया जाएगा और बच्चे यहाँ पर क्या बना, यहाँ पर हमारे पास दो हाइड्रोजन आ गए। तो इधर से इधर तक का सफर, सबसे पहले NH2 NH2 से यहाँ पर वाटर एलिमिनेट हुआ, ये वाटर एलिमिनेट हुआ भाई, और ये प्रोडक्ट ये हमारा बना, ठीक है। फिर इस बेस ने इस प्रोटॉन को खाया, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज इधर रेजोनेंस, फिर इस डबल बॉन्ड का नेगेटिव यहाँ पर आया, एक नेगेटिव बना, नेगेटिव ने प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट किया तो यहाँ पर क्या बना आपका, इस तरीके से H बन गया, ठीक है। ये और साफ लिख देते हैं थोड़ा सा, और साफ लिख देते हैं कि यहाँ पर क्या बना था, यहाँ पर बना था, इसने प्रोटॉन लिया था तो यहाँ पर H बना था, यहाँ पर नाइट्रोजन है, यहाँ पर डबल बॉन्ड N है और यहाँ पर क्या है हाइड्रोजन। तो अब इस OH ने इस प्रोटॉन को खाया वापस से, इस प्रोटॉन को खाया, इस प्रोटॉन को खाया तो ये इधर शिफ्ट हुआ और ये यहाँ पर नेगेटिव हमें दे गया, ये N2 हमारा बाहर, ठीक है। सिंपल सी ये एक रिएक्शन है जिसकी बेसिक चीजें आपको ध्यान रखनी है। अब बच्चे यहां से मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, यहां से मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, जैसे कि ये ना, डरना नहीं है, बिल्कुल भी नहीं डरना कि यहां से सर ये क्या हो गया, क्या बनने वाला है, ये कैसे होगा, ये इससे बिल्कुल घबराना नहीं है। पहले हमें बेसिक स्टेप फॉलो करने हैं। यहाँ से क्या करना है, वाटर को एलिमिनेट करना है। तो इधर हमने सबसे पहले क्या किया, डबल बॉन्ड था, N था, है ना, यहाँ देखो ये H2, इधर से ऐसे कर लिया करो, ये H2 है, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ पर NH2 है ना, ये H2O क्या बाहर चला गया, ये H2O बाहर चला गया, तो यहाँ पर क्या हुआ नाइट्रोजन और N H H और यहाँ पर इपोक्साइड है इस तरीके से, और यहाँ पर इस तरीके से हमारे पास एक सब्स्टिट्यूएंट लगा हुआ है, ठीक है। बेस अब हमारा ये क्या है, NET3 एक बेस ही है, तो इसको हम B लिख लेते हैं ना। यहाँ पर ये B आया, इसने इसके प्रोटॉन को खाया, ये इधर डबल बॉन्ड। अब ये देखो यहाँ पर नेगेटिव चार्ज दिखा दो पहले एक स्टेप पे, अगर आपको नेगेटिव चार्ज दिखाना है, या फिर क्योंकि इपोक्साइड है तो वो टूटेगी ही टूटेगी, तो या फिर आप इस तरीके से लेकर जाना चाह रहे हो, अगर nitrogen double bond N H और इधर नेगेटिव और फिर इपोक्साइड है, तो यहां पर ये इपोक्साइड का तो टूटना तय है, ये इधर आएगा और ये ओ नेगेटिव बाहर। तो इधर हमने क्या किया, हमने ये बना दिया क्या बच्चे, यहाँ पर ये ओ नेगेटिव, ठीक है, और इधर डबल बॉन्ड, यहाँ पर नाइट्रोजन डबल बॉन्ड एन, और यहाँ पर क्या बच्चे एच। क्लियर है? इस तरीके से हमारा काम चला। अब यहाँ पर ये क्या होगा, यहाँ पर हमारा बेस के पास प्रोटॉन है ही, वो इस प्रोटॉन को इधर से ये ले लेगा, OH बन जाएगा। यहाँ पर ये क्या बना भाई, यहाँ पर बन गया OH, इधर डबल बॉन्ड था, इधर नाइट्रोजन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। फिर बेस का प्रोटॉन चला गया, बेस अकेला हो गया, वापिस से ये क्या करेगा, इस प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट, यहाँ पर ये डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट, ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पर, ठीक है। तो इधर आपका इस तरीके से डबल बॉन्ड है, नेगेटिव है, यहाँ OH है। सब्स्टिट्यूएंट साथ लगाते चलो भाई, ये सब्स्टिट्यूएंट साथ लगते चलेंगे भाई, इसमें दिक्कत मत लेना बाद में। अब यहाँ पर वापस से बेस के पास एक प्रोटॉन आ गया था, तो उसने ये नेगेटिव चार्ज वापस से इसको खा जाएगा, और यहाँ पर आपका प्रो, क्या प्रोडक्ट बनेगा, यहाँ पर OH। तो इस तरीके से आपकी इपोक्साइड भी टूटी है, ये इपोक्साइड भी टूटी है, ये आपका क्या होगा बच्चे, फाइनल प्रोडक्ट। इसको प्लीज क्वेश्चन मार्क, इसको है ना, मतलब कि इस क्वेश्चन को मार्क कर लेना कि भैया एग्जाम से पहले मैं इसको देख कर जाऊंगा, घबराना बिल्कुल नहीं है यार, बिल्कुल भी नहीं घबराना, आराम से। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि डायरेक्ट रेफरेंस बुक का एग्जाम्पल है, डायरेक्ट डायरेक्ट रेफरेंस बुक का एग्जाम्पल है, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसको देखिए एक बार। जैसे ये एक क्वेश्चन आया हुआ था हमारे जैम 2022 का, सिंपल सा क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन। अगर किसी ने सिंपल कॉन्सेप्ट देखे होंगे तो आराम से इसको समेट दिया होगा। देखो यहाँ पर कहना क्या चाह रहा है, एक आपके पास क्या है, एक आपके पास कार्बोनिल सिस्टम है और एक है आपके पास एसिड। एसिड भी किस तरीके का होगा, ये मान लो ऐसे ही दिखाया होगा, ये इस तरीके से होगा, यहाँ पर इस तरीके से डबल बॉन्ड ओ ओ एच। तो कहा है कि ये तो एज इट इज रहे, इसका कोई बाल बाका ना कर पाए। और दिख रहा है ना भाई, हाँ दिख रहा होना चाहिए, ये कुछ ना बिगड़े और बाकी कैसे रिड्यूस होगा, कौन ऐसी कंफर्मेशन कर सकता है कि भाई ऑक्सीजन भी रिमूव हो जाए, यहाँ पर हाइड्रोजन आए हैं, तो डेफिनेटली बात है कि ये जो हाइड्राइड वाले हैं N A B H four, ये क्या करते हैं, अल्कोहल लाते हैं, तो ये तो नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, L I L H four तो एसिड को भी रगड़ देता है, कर देता है काम उसका भी, और बी एच थ्री पर्टिकुलरली एसिड के साथ ही सेलेक्टिव होता है, तो ये भी नहीं चलेगा। बचा एक आपका Z N H G H C L, यहाँ पर डी ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चे, सिंपल सा आंसर हो जाएगा। तो ऐसे सिंपल सिंपल से क्वेश्चन आते हैं, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, बिल्कुल आसानी से हो सकते हैं अगर तरीके से चीजें पढ़ी हुई हो तो। ये अल्कोहल इंट्रोड्यूस करते हैं, अल्कोहल का इंट्रोड्यूस नहीं हुआ है, ऑक्सीजन रिमूवल हुआ है, तो Z N H G H C L. चलिए ये हो गया हमारा क्या, ये हमारा बेसिक हमारे जो बचा हुआ एक reagents था वो हमने कवर कर लिया। अब हम oxidising reagents में एंट्री कर चुके हैं। oxidising reagents में बच्चे सबसे पहले आपको पढ़ना क्या क्या है। ऑक्सीडेशन अगर हम बात करें आपको किन चीजों की ऑक्सीडेशन पर्टिकुलरली मेजर रूप से ध्यान रखनी है, आइए एक बार उनकी चर्चा कर लेते हैं, थोड़ा सा ना मैप बना लेते हैं कि क्या क्या चीजें यहाँ पर चलने वाली है। तो बच्चे यहाँ पर आपके पास होगा क्या, ऑक्सीडेशन ऑफ, अ, सबसे पहले हम बात करेंगे ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल। हाँ जी, ऑक्सीडेशन पढ़ेंगे अल्कोहल्स का, है ना। जैसे कि मान लो आपके पास इस तरीके से अल्कोहल है, इसका ऑक्सीडेशन करके यहाँ पर क्या बनेगा, कीटोन बनेगा। अगर हमारा सेकेंडरी अल्कोहल है तो कीटोन ही बनेगा। मान लो प्राइमरी अल्कोहल है, प्राइमरी अल्कोहल है तो वो किस में जाएगा, एसिड में जाएगा। और ओवर ऑक्सीडेशन अगर हो जाएगा, कुछ रिएजेंट होते हैं जो ओवर ऑक्सीडेशन करवा देते हैं, तो वो उसको एसिड तक भी ले जाएंगे। पर्टिकुलरली मैं आपको बताऊंगा अंदर जाके सारी चीजें कि कौन कब कैसे कहाँ ओवर ऑक्सीडेशन और कब नॉर्मल ऑक्सीडेशन होगा। वैसे ये भी ऑक्सीडेशन ही है, ये भी ऑक्सीडेशन है, ये भी ऑक्सीडेशन है, ये भी ऑक्सीडेशन है, ये कीटोन तक ही जाता है, मगर ये कई बार, अ, कई reagents में पर्टिकुलरली ओवर ऑक्सीडेशन कर जाता है, समझेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। फिर बच्चे आपको पढ़ना होगा क्या, ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कीन, है ना, ऑक्सीडेशन ऑफ एल्कीन हमें समझना है, ये भी हम बात करेंगे कैसे होता है एल्कीन का ऑक्सीडेशन। जैसे अल्कीन है उसमें हम इपोक्साइड इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, अल्कीन का डबल बॉन्ड तोड़ के ऑक्सीजन आ गया, ऑक्सीजन का आना ही तो ऑक्सीडेशन है, या फिर वहां डायोल बना सकते हैं। इस तरीके का काम अगर हम करेंगे तो ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कीन। बेसिकली हम जैम में तो reagents ध्यान भी रख लेंगे ना कि कौन क्या करता है, तो भी हमारा काम बन जाएगा, ध्यान भी रख लेंगे, इतना तो हमारा पहला प्रेफरेंस होनी चाहिए कि हमें ध्यान रखनी है। देन उसके बाद बच्चे हम बात करते हैं क्या, हमें पढ़ना है तीसरा क्या, ऑक्सीडेशन ऑफ कीटोन। ये भी हमें पढ़ना है। ऑक्सीडेशन है, मान लो कोई कीटोन सिस्टम है उसका ऑक्सीडेशन, जैसे कि मान लो ये कुछ इस तरीके से है आपका आर, है ना, इसका ऑक्सीडेशन और कैसे हो सकता है, इसका ऑक्सीडेशन हो सकता है कि एक ऑक्सीजन बीच में इंट्रोड्यूस कर दें, ये ऑक्सीडेशन ही तो है। तो ये कैसे होता है ये भी हम बात करेंगे। ये सारी चर्चाएं हमें करनी है, समझनी है। पहले सबसे पहले हम पढ़ते हैं क्या, ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल्स इंपॉर्टेंट है, सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, बस सारी एक समराइज एक तरीके से आपको ना कैसे पढ़नी है वो, रेदर देन कि एक, अ, बस एक आ गया, अगला आ गया, तीसरा आ गया, इस तरीके से रैंडमली आ रहे हैं। बुक में आप देखने जाओगे तो रैंडमली आते हैं, अभी तो नहीं आपको, मगर गेट और नेट के लिए जब जाओगे तो कैरोथर्स के, अ, वहां पर चैप्टर है पर्टिकुलरली सिक्स एंड सेवन, वहां पर देखना पड़ेगा। बहुत ही, अ, अलग लेवल की वो बुक है, अभी नहीं आपको पढ़नी है, मगर बाद में कभी ना कभी उसके सामने आप जरूर जाओगे, है ना। तो अभी नहीं, अभी आपके स्कोप से बहुत दूर है वो, बहुत दूर है, तो उसकी टेंशन नहीं लेनी है। चलिए ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल्स हमें करना है, ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल्स हमें पढ़ना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्रोमियम बेस्ड, है ना, क्रोमियम बेस्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हम पढ़ेंगे, क्रोमियम बेस्ड ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट हम बेसिकली पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ते हैं बच्चे, chromium based, chromium based oxidising reagent.
ठीक है, ये चीज हमें पढ़ने वाले हैं, ये चीज हम पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। आइए देखते हैं। देखो इसके अंदर अब हमें क्या-क्या चीजें पढ़नी है, अगर हम बात करें इसके अंदर पर्टिकुलरली पढ़ने जाएंगे तो क्या-क्या चीजें पढ़नी है। यहाँ पर सबसे पहले बच्चे हमें पढ़ना है जोन्स रिएजेंट। क्या पढ़ना है? जोन्स रिएजेंट हमें पढ़ना है। तो यहाँ पर लिख लो, बस नाम लिख लो, जोन्स रिएजेंट हमें पढ़ना है, है ना। जोन्स रिएजेंट बेसिकली होता क्या है मैं आपको बता देता हूँ। ये एक स्ट्रॉन्ग, बहुत स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ये ओवर ऑक्सीडेशन भी करता है, मतलब कि, अ, प्राइमरी अल्कोहल दे रहे हैं तो उसे एसिड तक कर जाएगा। यहाँ पर सी आर ओ थ्री होता है, एस टू एस ओ फोर होता है, एस टू एस ओ फोर ध्यान रखना है यहाँ पर प्रेजेंट होता है। सबके अंदर क्रोमियम बेस्ड है, किसके अंदर क्या होता है वही ध्यान रखना है, एच टू ओ और एसीटोन यहाँ पर लिया जाता है। ठीक है, इस तरीके से इशू होता है। या फिर सी आर ओ थ्री की जगह N A two C R two O seven भी दिखाया जा सकता है। बाकी चीज वैसी की वैसी, H two S O four, H two O और यहाँ पर क्या एसीटोन इस तरीके से दिखाया जाता है। क्लियर है भाई? ये आपका क्या हो गया बच्चे, जोन्स रिएजेंट हो गया। इसे क्या कहा गया, जोन्स रिएजेंट हम इसको कह रहे हैं। इसके बाद हमारे पास क्या आता है, एक और रिएजेंट आता है, that is Collins reagent. Collins reagent आता है। ये, ये वाला ध्यान रखना एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट है। ये क्या है बच्चे, स्ट्रॉन्ग। इसके आगे लिख लेना कि ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट है। क्या है जी, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट है, ये ध्यान रखना, बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग। बल्कि इनको ना हम कभी एसिड सेंसिटिव ग्रुप के लिमिटेशन भी हो जाती है, एसिड सेंसिटिव ग्रुप लगा हुआ तो वहां पर हम नहीं ले सकते इसे, बाकी ये सारे चल जाते हैं। ये कहां कहां काम करेगा, यहां पर अगर हम बात करें इसके अंदर क्या होता है, सी आर ओ थ्री होता है इसके अंदर, ध्यान रखना इसके अंदर होता है बच्चे क्या, सी आर ओ थ्री, पिरिडीनियम होता है और डी सी एम है ना, C H two C L two dichloromethane, D C M यहां पर होता है। ये कोलिन्स रिएजेंट है, ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ये क्या है भैया, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो यहां पर हम लिख लेंगे ये माइल्ड है, ये ओवर ऑक्सीडेशन नहीं करता, ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ठीक है, उसके बाद बच्चे हमारे पास आता है पीसीसी, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट। क्या बोलते हैं इसे, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट हम इसे बोलते हैं। पेन से लेते हैं, यहां पर इसके बारे में लिख लेते हैं, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट। यहां पर बच्चे क्या होता है बेसिकली, यहां पर ना साल्ट बन जाता है। क्या बन जाता है, साल्ट बन जाता है। कौन कौन होता है यहां पर, अगर हम बात करें यहां पर आपके पास प्रेजेंट होता है, इधर प्रेजेंट होता है हमारे पास क्या, सी आर ओ थ्री, पिरिडीनियम और एच सी एल। अब ये क्या है, बेस है और ये एसिड है, तो बेस और एसिड मिलकर क्या बना लेते हैं, एक साल्ट बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं बच्चे, एक साल्ट बना लेते हैं। नेक्स्ट आपको क्या पढ़ना है, नेक्स्ट सबसे लास्ट पढ़ना है पीडीसी, पिरिडीनियम डाइक्रोमेट, है ना। इसे क्या बोला जाता है बच्चे, इसे बोला जाता है पिरिडीनियम।
पिरिडीनियम डाइक्रोमेट बच्चे इसे बोला जाता है। यहाँ पर पर्टिकुलरली क्या होता है, यहाँ पर आपके पास टू सी आर ओ थ्री होते हैं, है ना। अगर हम बात करें यहाँ पर हमारे पास टू सी आर ओ थ्री होते हैं, पिरिडीन होता है और एच टू ओ होता है। इस तरीके से यहाँ पर हमारी कहानी पर्टिकुलरली चलती है। ये तीनों माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये भी माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इन दोनों के बारे में भी लिख लेना बच्चे। ये भी माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग है, इसका भी ज्यादा मतलब इधर हम एसिड सेंसिटिव ग्रुप ले सकते हैं, जैसे कि अभी मैं बताऊंगा आपको एसिड सेंसिटिव के बारे में भी। तो ये तीनों माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, कोलिन भी, और ये वाला जोन्स रिएजेंट ना बहुत स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये ध्यान रखना है। इसके पर्टिकुलरली ये reagents भी ध्यान रखना है। अब हमें एक एक करके सारे वन बाय वन करके पढ़ने हैं, ध्यान से उनको समझने हैं क्या इनकी प्रॉपर्टीज। पहले देखते हैं जोन्स रिएजेंट। जोन्स रिएजेंट हमें पता है कि भाई ये एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। यहाँ पर बेसिकली क्या होता है, सी आर ओ थ्री होगा, एच टू एस ओ फोर आपको पर्टिकुलर मिलेगा, एसीटोन मिलेगा, एक्वस एच टू एस ओ फोर होता है तो एच टू भी हम अलग से दिखा रहे हैं, और एसीटोन, इस तरीके से ये बेसिकली दिखाया जाता है। बच्चे ये क्या करता है, एक ओवर ऑक्सीडेशन है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। यहाँ पर क्या लिखेंगे, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। यहाँ पर हम एसिड सेंसिटिव ग्रुप नहीं ले सकते हैं ना, एसिड सेंसिटिव ग्रुप दिक्कत कर जाते हैं अगर एसिड सेंसिटिव ग्रुप हो तो वो हम यहाँ पर नहीं ले सकते। जैसे कि मान लो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, एसिड सेंसिटिव ग्रुप अगर है तो ये रिएक्शन नहीं प्रोसीड करती। जैसे कि मान लो मेरे पास कुछ इस तरीके से OH है, यहाँ पर ये एक मेरा कार्बोनिल प्रोटेक्ट हुआ हुआ है, क्या हुआ है, कार्बोनिल क्या हुआ है भाई, प्रोटेक्ट हुआ हुआ है। तो ये एक तरीके से ना इसके साथ हम नहीं ले सकते क्योंकि वो इसको भी छेड़कर, ये प्रोटेक्शन हुई हुई है कार्बोनिल की, तो यहां पर अगर इसके साथ मैं जोन्स reagents बच्चे ले रहा हूं तो वो इसको भी परेशान करेगा, इसको भी तोड़ देगा, इसको वापस से डी प्रोटेक्शन कर देगा। तो हम यहां पर ऐसे ऐसे ग्रुप एसिड सेंसिटिव जहां पर होते हैं उनको हम नहीं लेते हैं। जस्ट ये ध्यान रखना, जहां पर प्रोटेक्शन हुई होती है कार्बोनिल की, है ना, वहां पर हम इसे नहीं होते। डायोल से प्रोटेक्शन बेसिकली अगर हो रही है तो वहां पर हम एसिड ये जोन्स रिएजेंट नहीं लेते हैं। ये पर्टिकुलरली आपका इस तरीके की सिंपल, अगर हमारे मान लो सेकेंडरी अल्कोहल है तो इसे बेसिकली यहाँ पर जोन्स रिएजेंट है तो क्या कर देगा, कीटोन बना देगा, आर टू हो जाएगा। यहाँ पर ये फिर से सेकेंडरी अल्कोहल है तो ये वापस से सारी चीजें सेम, इधर क्या बना देगा, कीटोन बना देगा। मगर यहाँ पर बच्चे अगर प्राइमरी अल्कोहल है तो बाकी सारे लोग तो इसको क्या बनाएंगे, एल्डिहाइड बनाएंगे, मगर जोन्स रिएजेंट क्या करता है, ओवर ऑक्सीडेशन करता है और एसिड बना देता है। ये ध्यान रखना, ये सीधा एसिड तक ले जाता है, एल्डिहाइड पर रुकता ही नहीं है, एल्डिहाइड पर ये नहीं रुकता। जबकि मान लो यहीं पर मैं पीसीसी लेता या मैं लेता आपका अभी कोलिन्स रिएजेंट, ये रिएजेंट लेता तो यहाँ पर क्या होता, ये एल्डिहाइड ही बनता। तो इधर इसका भी ध्यान रख लेना, ये क्या होता है, इसमें सी आर ओ थ्री होता है, पिरिडीनियम होता है और डी सी एम होता है, ठीक है। ये पर्टिकुलरली आपका क्या है, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इसके बारे में ले लेना कि ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। और ये आपका एल, प्राइमरी अल्कोहल को किस में लेके जाएगा, प्राइमरी अल्कोहल को बच्चे एल्डिहाइड में ही लेकर जाएगा। और यहाँ पर आप वो एसिड सेंसिटिव, जैसे वहां पर प्रोटेक्शन हो रही थी, वो ये वो वाला ग्रुप भी यहाँ पर ले सकते हो, कोई समस्या नहीं है, वो उसको कोई छेड़ेगा तक नहीं, सीधा इसको ही सिर्फ अल्कोहल को ही छेड़ेगा और उसको किसी को कुछ नहीं करेगा। ये क्या है, कोलिन्स रिएजेंट बेसिकली इसे कहते हैं। इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं, तो हम इससे आगे बढ़ते हैं कि ये क्या करेगा। जस्ट इतना ध्यान रखना कि ये बच्चे अभी तो आप इतना सोच लो कि आप पता लगा लो कौन क्या कर रहा है, वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और अल्टीमेटली reagents है ही कि हमें पता लग जाए बस। उसके बाद हमारे पास आता है पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, है ना, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट हम बेसिकली लेते हैं। इधर हमारे पास क्या होता है, सी आर ओ थ्री होता है, पिरिडीन होता है और एच सी एल होता है। अब देखो बच्चे ये क्या है, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट इसे बोला जाता है। भैया ये क्या है, एक बेस है, ये क्या है, एक एसिड है। तो यहाँ पर इनका एक सोल्ट बन जाता है। सबसे पहले तो यहाँ पर ये पिरिडीनियम, पिरिडीन इस तरीके से होता है, एसिड की प्रेजेंस में ये इस तरीके से H पॉजिटिव यहाँ N पॉजिटिव यहाँ पर बनता है और आपका एनायन होता है इस तरीके से O डबल बॉन्ड O, यहाँ पर O नेगेटिव और यहाँ पर क्लोरीन। तो ये बेसिकली हम कहते हैं इस पूरे को, ये कॉम्प्लेक्स बनता है यहाँ पर, इसे बोला जाता है पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट इसे बोला जाता है। क्या बोला जाता है बच्चे, पिरिडीनियम। घबराना नहीं है भैया, आराम से चलते चलते धीरे धीरे सब चीजें पढ़ते हुए आगे बढ़ना है। बहुत बड़ा संसार है और उस संसार के ऊपर है ना, मतलब कि उस संसार में अपना नाम बनाने के लिए हम यहाँ पर आए हैं। अपना एक नाम हो, अपनी एक एग्जिस्टेंस हो कि हाँ लोग आपके नाम को जानते हो, है ना, इज्जत करते हो बेसिकली, जान पे जान जानते तो पता नहीं किस किस के नाम को, इज्जत करते हो आपके नाम की। तो इतना ऐसा काम हमें कर लेना है अपनी पूरी जर्नी में कि कुछ लोग आपकी ज़रूर है ना, आप किसी लोगों के काम जरूर आ रहे हो, कुछ लोगों के काम जरूर आ रहे हो, वो आपको इज्जत दे रहे हैं, आप उनको इज्जत दे रहे हो। एक ये सारी चीज़ों के साथ साथ भैया पढ़ते पढ़ते ना एक चीज़ जरूर ध्यान रखना भैया कि अच्छा इंसान बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। आप अच्छे स्टूडेंट हो, आप अच्छे प्लेयर हो, कुछ भी हो, होशियार हो, मगर एक अच्छे इंसान जरूर बने रहना, ये ध्यान रखना। अच्छे इंसान मतलब मतलब कि भाई किसी का हमें है ना, कपट वपट नहीं करनी, <laughs> बुरा नहीं करना किसी का। देखो माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। बेसिकली करता क्या है ये, ये आपके प्राइमरी अल्कोहल को एसिड तक नहीं लेकर जाता, ये प्राइमरी अल्कोहल को यहाँ पर कहाँ तक लेकर जाता है, एल्डिहाइड तक ही लेकर जाता है। दूसरी बात बच्चे, एसिड सेंसिटिव ग्रुप यहाँ पर अगर है तो वो कोई दिक्कत नहीं करेगा उन्हें, उनका कुछ नहीं बिगाड़ेगा। ये मान लो कुछ एग्जाम्पल हमने लिए हैं, सिंपल सिंपल से हैं, पीसीसी है तो अगर ये सेकेंडरी है तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर कीटोन ही बनेगा, अगर ये सेकेंडरी है तो ऑब्वियसली बात है कीटोन है। अगर यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमारे पास एक प्राइमरी अल्कोहल है तो ये उसको क्या करेगा बच्चे, एल्डिहाइड में बदल देगा। यहाँ पर क्या बदल देगा, एल्डिहाइड में बदल देगा। अब यहाँ पर देखो ये एसिड सेंसिटिव ग्रुप लगा हुआ है, है ना, इसकी डी प्रोटेक्शन ये नहीं करेगा, ये क्या करेगा, ये ग्रुप एज इट इज लगा रहेगा, ये बच्चे ग्रुप एज इट इज लगा रहेगा और यहाँ पर ये क्या बना देगा, यहाँ पर ये एल्डिहाइड बना देगा। ये ध्यान रखना, एल्डिहाइड ही बनाएगा, एल्को एसिड नहीं बनाएगा, ये बात भी आप ध्यान रखना। अब एक और इंपॉर्टेंट आती है पीसीसी की रिएक्शन, एक पीसीसी की रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट आती है, दैट इज पीसीसी में ये पढ़ा जाता है क्या, बाबलर ऑक्सीडेशन। बाबलर ऑक्सीडेशन यहां पर पढ़ा जाता है। मैं आपको इसकी छोटी सी ट्रिक बताऊंगा, वो आपको ध्यान रखनी है। ये बेसिकली क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है थ्री डिग्री एलाइलिक हाइड्रोक्साइल ग्रुप का, ठीक है, थ्री डिग्री एलाइलिक अल्कोहल का ऑक्सीडेशन यहां पर होता है। कैसे भाई, जैसे मान लो ये आपके पास है, है ना, यहां पर मैंने OH लगा लिया, ये क्या है, एक थ्री डिग्री OH है ना, इसके ये वाला जो कार्बन है ये तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है, एक दो तीन, तो ये टर्शरी हाइड्रोक्साइल ग्रुप है, तो यहाँ पर आप थ्री डिग्री, मगर इतना नहीं, इतना नहीं, एलाइलिक होना चाहिए, मतलब कि इसके यहाँ पर है ना वन टू पर यहाँ पर आपके पास क्या होना चाहिए, डबल बॉन्ड होना चाहिए इस पोजीशन को। अगर ये हमारा सिर्फ इतना होता तो भी काम नहीं चलता, इसे हम एलाइलिक हाइड्रोक्साइल कहते हैं। एलाइलिक के साथ साथ बच्चे थ्री डिग्री होना चाहिए। यहां पर इसकी जबरदस्त रिएक्शन होती है पीसीसी से, अगर रिएक्शन करवा रहे हैं तो क्या प्रोडक्ट बनेगा। तो बच्चे मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूं कि हमें किस तरीके से इसका प्रोडक्ट बनाना है, किस तरीके से इसका प्रोडक्ट बनाना है, ये ध्यान रखना। यहां पर आपको सबसे पहले क्या करना है, शॉर्टकट ध्यान रख लेना। शॉर्टकट हम करने वाले हैं, यहां पर शॉर्टकट हम देख रहे हैं। शॉर्टकट क्या है कि इस अल्कोहल को आपको यहां ले आना है और इधर इसको ले जाना है डबल बॉन्ड को। क्या हुआ, इस अल्कोहल को आपने यहां ले आए और इस डबल बॉन्ड को यहां ले आए और ये मिथाइल एज इट इज था। अब यहां पर पीसीसी है समझो, तो ये क्या करेगा, इस तरीके से, इस तरीके से इसकी क्या कर देगा, ऑक्सीडेशन कर देगा। कोई समस्या नहीं है, मगर एग्जाम में ये बहुत बार आ चुका, अलग अलग भिन्न भिन्न प्रकार के एग्जामिनेशन में ये बार बार आ रहा है, तो इसको आपको ध्यान रखना है। इसे बैबलर ऑक्सीडेशन कहा जाता है। थ्री डिग्री एलाइलिक अल्कोहल हो, मान लो साफ सा देखते हैं, थोड़ा सा साफ देखते हैं, जैसे कि ये है, ये आपको गिवन है, तो ये आपका थ्री डिग्री एलाइलिक एल्कोहल ही है, है ना, ये थ्री डिग्री है और यहाँ पर डबल बॉन्ड है, तो ये एलाइलिक ही है। अब यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले ट्रिक क्या यूज करनी है, इसको दूसरा पेन ले लेंगे, इसको क्या करना है हमें, इस OH को उठाकर बच्चे यहाँ पर ले आना है और इस डबल बॉन्ड को यहाँ शिफ्ट कर देना है। तो हमने ये जस्ट शॉर्टकट है, ये बच्चे क्या है, शॉर्टकट हम ले रहे हैं और इसी को ही ध्यान रखो, आराम से हो जाएगा। डायरेक्ट ये मत कर देना कि आप डायरेक्ट ये करके आ रहे हो, डबल बॉन्ड लगा दिया, इधर सी एच थ्री भी लगा दिया और पांच बॉन्ड बना दिए और यहाँ पर इस तरीके का ये एक सुंदर सा प्रोडक्ट बना के आ गए। ये मत बना के आना बिल्कुल भी। यहाँ पर क्या होगा, ये इधर शिफ्ट जाएगा तो इसका इधर आपको लगाना है सी एच थ्री बच्चे, डबल बॉन्ड, ओ सॉरी ओ एच जाएगा, इधर ओ एच आएगा और इधर क्या आएगा, सी एच थ्री आएगा। अब यहां से बच्चे क्या, पी सी सी, अब ये क्या करेगा, इस ओ एच को ध्यान रखना, ये पीसीसी के साथ रिएक्शन होगी, पीसीसी के साथ ही शो करेगा। अब ये इसको क्या करेगा, कीटोन में बदल देगा। तो बच्चे जो इसका प्रोडक्ट होता है वो प्रोडक्ट क्या होता है, ये प्रोडक्ट इसका मेजर प्रोडक्ट होगा, इधर डबल बॉन्ड, इधर सी एच थ्री। क्लियर है भाई, कोई समस्या, कोई दिक्कत? ये इसका क्या होगा, फाइनल प्रोडक्ट होगा। अब हो सकता है कि वो आपसे ही काम करवाए ज्यादा, एक काम और आपसे करवाए, ये प्रिपेयर भी आपसे करवा रहा हो, क्या करवा रहा हो भाई, ये बनवा भी आपसे रहा हो, लाइक दिस। ये एक क्वेश्चन हम ले रहे हैं, ये वाला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन देखते हैं। इधर क्या होगा, देखो भाई C H three M G X है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट वन टू एडिशन करता है, वन फोर नहीं करता। यहां पर ये क्या करता है, वन फोर एडिशन करता है, तो इधर आपका ये इसके ऊपर अटैक करेगा, ये क्या जाएगा, ओ नेगेटिव जाएगा, इधर ओ नेगेटिव जाएगा, यहां पर सी एच थ्री है और यहां पर डबल बॉन्ड है, एसिडिक मीडियम प्रेजेंट है, तो एसिडिक मीडियम में हम कह सकते हैं ये ओ एच बन गया। क्या बन गया होगा, ओ एच बन गया होगा। अब ये वही है, three degree, three degree allylic alcohol हमारे पास है, उसको पीसीसी में लेकर जाओगे तो वापस से रिएक्शन क्या होगी, ये ओ एच घूम के यहां आएगा और ये डबल बॉन्ड इधर और ओ एच का कार्बोनिल बन जाएगा, वापस से वही रिएक्शन बाबलर ऑक्सीडेशन जिसे हम बोलते हैं। बोलो हाँ या ना, क्लियर है भाई? सिंपल सा बेसिक सा ये आपका फंडा है। जैसे कि मान लो ये है, अब यहां पर देखो ये आपका विनाइलिक है, हाँ जी बिल्कुल है, ये वन, ये टू, ये थ्री है ना, वन टू थ्री में ही डबल बॉन्ड आता है। और यहाँ पर ये टर्शरी है, हाँ जी, ये कार्बन तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है, एक दो तीन। तो अब यहां पर क्या करना है, इसको यहां शिफ्ट कर दो और इसको इधर ले आओ, ठीक है। तो आपने क्या प्रोडक्ट बनाने की कोशिश की, शॉर्टकट से जा रहे हैं हम, हम इधर लेकर आए हैं इसको, यहाँ पर आ, कुछ नहीं आएगा, इधर हमने क्या किया, डबल बॉन्ड यहां पर आया और इधर OH आ गया। अब इसको पीसीसी से क्या कर दो बच्चे, ऑक्सीडाइज कर दो, सिंपल सी ये एक हमारा प्रोडक्ट बन जाएगा। मगर हाँ, अगर नहीं पड़ा हुआ हो तो दिक्कत करेगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा वहां पर OH का, आपका कीटोन बन जाएगा, क्योंकि क्या है सेकेंडरी वहां पर हो गया है, ये सेकेंडरी में बदल रहे हैं, हम इसको बार बार सेकेंडरी में बदल देते हैं। ये पर्टिकुलरली इस तरीके से जाएगा, इधर आएगा और ये डबल बॉन्ड यहाँ पर, तो ये इस तरीके से ओ एच डबल बॉन्ड और यहाँ पर सी एच थ्री। अब ये फर्दर इस तरीके से मुड़ गया। सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है, आराम से बस समझना है, ठीक है। टर्शरी वाला जो आपके पास एलाइलिक अल्कोहल है उसे हम सेकेंडरी में बदल कर फिर ऑक्सीडाइज करते हैं, क्लियर है। चलिए लास्ट देखते हैं एक हमारे पास पीडीसी है ना, इसमें अगर क्रोमियम बेस की बात कर रहे हैं तो पीडीसी हमारा एक लास्ट होगा। अगर हम बात करते हैं पीडीसी, पिरिडीनियम डाइक्रोमेट है ना, पिरिडीनियम डाइक्रोमेट बिल्कुल आसान है ये भी। इसमें जो एक खास बात है वो मैं आपको बताऊंगा। इसका क्या बनता है भाई, इसका कॉम्प्लेक्स कैसे बनता है, डाइक्रोमेट बनता है। जैसे कि यहां पर बेसिकली था क्या, पिरिडीन ले रहे थे, सी आर ओ थ्री ले रहे थे और पानी का मॉलिक्यूल ले रहे थे, ठीक है। तो यहां पर हम कह रहे थे सी आर ओ थ्री दो लिया जाता है, O C R double bond O double bond O, O negative O negative. अब आप कहोगे सर ये O negative O negative oxygen तो सात हो गए, एक एच टू का भी है ना, एक एच टू, ये दो लिए जाते हैं, एक एच टू का ऑक्सीजन भी यहाँ पर आ जाता है और यहाँ पर साथ में आपके पास पिरिडीनियम का इस तरीके से जो H है, H2 वाले जो H है वो यहाँ पर O नेगेटिव और एक इधर भी लगा हुआ होता है, ठीक है भाई। ये होता है डाइक्रोमेट, ठीक है, ये डाइक्रोमेट है, दो क्रोमेट है इसलिए हम इसे डाइक्रोमेट कह रहे हैं। ये एक कॉम्प्लेक्स यहाँ पर बच्चे बनता है। ये भी क्या है, ये भी माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ही है, ध्यान रखना माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ये भी प्राइमरी अल्कोहल को एल्डिहाइड तक लेकर जाएगा, एसिड तक नहीं लेकर जाएगा। अगर मान लो ये रिएक्शन आपके पास गिवन है तो ये प्राइमरी अल्कोहल है, प्राइमरी अल्कोहल को अगर यहां पर मैं जोन्स रिएजेंट लेता, C R O three, H two S O four, H two O और एसीटोन वहां पर लेता, तो बच्चे इसका एसिड बना दिया जाता और यहां पर इसका एसिड नहीं बनाया जाएगा, इसका क्या बनाया जाएगा, ये कार्बन है, इधर O और अच्छा अभी पूरा नहीं हुआ, एक दो तीन और यहां पर O और यहां पर H, क्लियर है। चलिए अब इसमें भी एक बात इंपॉर्टेंट आती है, इसमें भी एक बात इंपॉर्टेंट आती है, जैसे कि ये सॉल्वेंट क्या है, ये डीसीएम सॉल्वेंट है। ये क्या है बच्चे, डीसीएम सॉल्वेंट है। इसमें इफेक्ट पीडीसी का सॉल्वेंट के साथ इफेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रखना। सॉल्वेंट का पीडीसी के साथ बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट बन जाता है। यही चीज अगर हम बात करें effect of solvent with PDC, है ना, effect on sol, effect of solvent, effect of solvent with PDC, pyridinium dichromate के साथ बच्चे सॉल्वेंट का क्या इफेक्ट होगा, एक बार सर वो बता दो। हाँ जी आइए समझते हैं। मान लो आप पीडीसी ले रहे हैं किसके साथ, डीसीएम के साथ ले रहे हैं, C S two C L two के साथ ले रहे हैं, और पीडीसी आप डीएमएफ के साथ ले रहे हैं।
है ना, डाइमिथाइल फॉर्मामाइड के साथ अगर आप ले रहे हैं तो यहां पर इधर प्राइमरी अल्कोहल को किसमें बदला जाएगा बच्चे, ध्यान रखना, एसिड तक ले जाता है ये, मगर ये क्या करेगा बच्चे, प्राइमरी अल्कोहल को किसमें लेकर जाएगा, एल्डिहाइड तक लेकर जाएगा। ये कुछ चंद चंद बातें आपको ध्यान रखनी है। ये प्राइमरी अल्कोहल को एल्डिहाइड तक, प्राइमरी अल्कोहल को एसिड तक। जैसे कि मान लो एक ये क्वेश्चन आपके पास है, ये क्वेश्चन आपके पास है, ये क्या है, प्राइमरी अल्कोहल ही है। इधर अगर हम बात करें, ये सारे के सारे रेफरेंस बुक के एग्जाम्पल है, ऐसे के ऐसे एग्जाम में आ सकते हैं भैया, पढ़ लो इसको, आराम से पढ़ लो, है ना। अगर आप जो एग्जाम्पल भी बाद में खुद से रिवाइज कर लेंगे तो भी बच्चे आपका काम बन जाएगा। यहाँ एसिड बनेगा और यहां पर क्या बनेगा सर, यहां पर आपका क्या बनेगा, यहां पर आपका सॉरी इधर एल्डिहाइड और इधर एसिड, डीएमएफ के साथ एसिड और उसके साथ एल्डिहाइड। तो ये चंद बातें आपको ध्यान रखनी थी। इधर बना दिया हमने क्या, एल्डिहाइड, और इधर बच्चे हमने क्या बना दिया, एसिड। तो ये क्रोमियम बेस्ड के हमें इतने ही ध्यान रखने, ज्यादा मुश्किल नहीं है। एक जोन्स रिएजेंट ध्यान रखना, वो पर्टिकुलरली एल्डिहाइड को उठा के एसिड तक ले जाता है। और बाद में पीसीसी और पीडीसी के बारे में दो तीन, जैसे पीसीसी में हमें है ना, जब मैं पढ़ता था तो मैं ध्यान रखता था कि हाँ अच्छा पीसीसी के बारे में क्या खास बात ध्यान रखनी थी। तो पीसीसी के बारे में मुझे जब भी पीसीसी याद आता है तो मुझे ध्यान आता है कि हाँ इधर खास बात ध्यान रखने की है, टर्शरी एलाइलिक हाइड्रोक्साइल अगर है तो वहां पर कुछ गड़बड़ थी, वहां पर मतलब कुछ खास था। और फिर पीडीसी दिमाग में आता है तो एक बात आती है कि जी अच्छा अच्छा यहाँ पर सोलवेंट का कुछ खास था। इस तरीके से मन मन में भी याद होती हैं चीजें, मन मन में। ऐसी चाहे आप कोई भी टॉपिक मान लो बैठ के आप कोऑर्डिनेशन रिवाइज करने की सोच रहे हो कि अच्छा हाँ क्रिस्टल फील्ड थ्योरी है, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी में कैसे काम करते हैं, तो कोशिश किया करो मन मन में ही, है ना, मन मन में भी चीजें रिवाइज हो इस तरीके से। जैसे कि ना मैं आ, मुझे याद है हम छोटे, बहुत छोटे होते थे, मैं और मेरा कज़न, हम दोनों आ, बिल्कुल सेम क्लास में थे, सेम उम्र में थे, तो हम एक ही स्कूल में जाते थे और पूरे दिन साथ बैठकर पढ़ते थे, है ना। बाद में आ, हमारी स्ट्रीम अलग अलग हो गई, है ना, कॉमर्स में हो गया मेरा, इस तरफ आ गया नॉन मेडिकल में। तो हम क्या करते थे कि साथ ही बैठकर सारी चीज़ पढ़ते थे जब छोटी क्लासों में थे। तो कई बार ऐसा होता था कि मान लो कि हम आ, किसी जगह पे बैठे हैं, किसी जगह पे घूमने गए हैं, बाहर गए हैं, मान लो कई बार तो ऐसा होता था गुरुद्वारे गए हैं तो या मंदिर गए हैं, कहीं पर भी बैठे हैं, तो फिर वहां पर बैठे बैठे चीज़ रिवाइज कर रहे हैं, तो एक दूसरे से पूछते हैं यार उसके, क्योंकि बचपन में तो चीज़ें याद करते थे, रटते थे, कोई इंग्लिश का एक चैप्टर है तो उसको रट रहे होते थे, तो मन मन में रिवाइज कर रहे हैं कि अच्छा उसके बाद क्या आएगा, वो शब्द क्या आता था, इस तरीके से बहुत ज़्यादा हम दोनों में होता रहता था।
हालांकि मस्ती मजाक खेल कूद बहुत होता था, मगर ये चीजें भी होती थी। तो मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मन मन में भी रिवाइज हो सकती है। ये चीजें मैंने आगे यूज ज्यादा की, वो तो बचपन में पता नहीं क्या ही रट रहा था, <laughs> वो तो छोड़ो, मगर आगे जाके ये बहुत ज्यादा रिवाइज करने में हेल्प हुई। मन मन में भी आप चीजें रिवाइज कर सकते हो, ध्यान रखा करो। तो ये हमारे क्रोमियम बेस्ड खत्म होते हैं। इसके बाद बच्चे हमें मैग्नीज बेस्ड, अब हमें हमें पढ़ना है, मैग्नीज वाली चीजें देखनी है एक बारी। चलिए, तो अब हम एम एन बेस्ड डालते हैं, हेडिंग डालेंगे भाई मैग्नीज के, ये दो आपको पढ़ने हैं, मैग्नीज, मैग्नीज बेस्ड oxidising reagents. बच्चे आपको दो बातें ध्यान रखनी है, पर्टिकुलरली मेजरली ये दोनों ही आपको ध्यान रखने हैं। एक आपका क्या होगा बच्चे, एक होगा एम एन ओ टू, एक को बोला जाता है क्या एम एन ओ टू, दूसरे को बच्चे बोला जाता है क्या के एम एन ओ फोर। ये दोनों ही आपको डिटेल में पढ़ने हैं, K M N O four and M N O two आपको पढ़ने हैं, K M N O four and M N two आपको पढ़ने हैं। अब यहां पर सबसे पहले हम पढ़ते हैं क्या, एम एन ओ टू पढ़ते हैं। ये क्या होते हैं बच्चे, particularly chemoselective mild oxidising agent है, ध्यान रखना माइल्ड oxidising एजेंट है, मगर ये एक कीमोसेलेक्टिविटी शो करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाली बात, कीमोसेलेक्टिव होते हैं। मान लो दो जगह OH लगे हुए हैं, तो ये किनको पहले जाके करेगा, तो बच्चे ध्यान रखना एलाइलिक, बेंजाइलिक, प्रोपाइलिक ऐसे अल्कोहल को पहले जाकर करता है। एग्जाम्पल मैं आपको दिखाऊंगा, सब्र करें आराम से। बच्चे कीमोसेलेक्टिव होते हैं सर, क्या होते हैं, chemoselective for, chemoselective for benzylic, benzylic के लिए कीमोसेलेक्टिव है, एलाइलिक के लिए है ना, आ, या फिर मतलब बेसिकली वही है प्रोपाइलिक, आ, इनके लिए ओ एच ग्रुप के लिए होते हैं। ध्यान रखना। कैसे भाई, क्या कहना चाहते हो, जैसे कि भाई ये डबल बॉन्ड के साथ हो ओ एच, है ना, इस तरीके से डबल बॉन्ड लगा हुआ हो, ये डबल बॉन्ड लगा हुआ हो, यहाँ पर ओ एच लगा हुआ हो, ट्रिपल बॉन्ड लगा हो, फिर ओ एच लगा हो, इस तरीके से यहाँ पर होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं ये। अब यहां पर मान लो M N O two mention करके दिया है, ये भी OH है, ये भी OH है, कुछ लोग सोचेंगे ये कम हिंडर्ड है, प्राइमरी है, पहले इसे लपेट दो, भाई नहीं कर सकते बच्चे। सबसे पहले ये इस पर्टिकुलर ये बेंजाइलिक है, इसके लिए कीमोसेलेक्टिव होता है, ध्यान रखना, ये उसको तंग करेगा, उधर जाकर ऑक्सीडाइज करेगा, यहां पर बच्चे ऑक्सीडेशन होगा इधर, ठीक है। तो ये आपका क्या आएगा OH, यहां पर ये OH एज इट इज रहेगा, इसका बाल भी बाका नहीं होगा, ये ध्यान रखना। फिर पर्टिकुलरली जैसे यहां पर है, अब देखो भाई ये है आपका वन टू थ्री, ठीक है, यहां से गिना करो वन टू थ्री में ही जाएगा, ये वन टू और थ्री, टू और थ्री में कोई डबल बॉन्ड नहीं है, तो ये आपका है ना, ये आपका एलाइलिक हाइड्रोक्साइल नहीं है, ऊपर वाला एलाइलिक हाइड्रोक्साइल नहीं है, वन टू थ्री, टू और थ्री के बीच में डबल बॉन्ड नहीं आ रहा, जबकि टू और थ्री के बीच में डबल बॉन्ड आना चाहिए। तो ऑक्सीडाइज कौन होगा, ये वाला ऑक्सीडाइज होगा, एलाइलिक हाइड्रोक्साइल को प्रायोरिटी दी जाती है, मतलब ये कीमोसेलेक्टिव होता है उसके प्रति, तो यहां पर ये double bond as it is अब यहां पर OH। अब बच्चे मान लो इतना बनवा दिया, अब इसके बाद कुछ भी करवा सकता है, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड बनवा दिया, इसके बाद यहां पर कुछ भी करवा सकता है अल्फा बीटा के साथ, और भी जो जो चीज आप organic में डिफरेंट डिफरेंट पढ़कर आए हो वहां पर हो सकती है। ये छोटी छोटी बात ध्यान रखना, क्लियर है भाई। चलिए उसके बाद हम पर्टिकुलरली पढ़ते हैं आ, हमारा K M N O four, K M N O four पढ़ते हैं। ये एक स्ट्रॉन्ग oxidising एजेंट है, स्ट्रॉन्ग oxidising एजेंट है। प्राइमरी अल्कोहल को यहाँ पर पहले तो इसके बारे में हम क्या पढ़ेंगे, ऑक्सीडेशन ऑफ प्राइमरी अल्कोहल। दो चीज इसके लिए पढ़नी होती है, दो चीज इसके लिए ध्यान रखनी होती है, एक ऑक्सीडेशन ऑफ प्राइमरी अल्कोहल और बच्चे एक ऑक्सीडेशन ऑफ हाइड्रोकार्बन्स भी कर देता है ये, है ना। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स जनरली हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन ऑफ, ये दो बातें ध्यान रखना, ऑक्सीडेशन ऑफ एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स भी बच्चे हमें इसके अंदर ध्यान रखने हैं। आइए समझते हैं वन बाय वन। जैसे ये प्राइमरी अल्कोहल को क्योंकि स्ट्रॉन्ग बता रहे हो सर आप K M N O four को, तो अगर ये स्ट्रॉन्ग है तो ये किसमें लपेट देगा इसको, एसिडिक मीडियम हो, सॉरी एसिडिक मीडियम हो, बेसिक मीडियम हो, कोई दिक्कत नहीं। K M N O four acidic basic तीनों में, न्यूट्रल में भी ये आपके प्राइमरी अल्कोहल को किसमें लेकर जाएगा, प्राइमरी अल्कोहल को ये एसिड में लेकर जाएगा। मान लो आपके पास ये है, मैं आपको तीन चीज दे रहा हूं, K M N O four है, K M N O four दिया मैंने, मैंने आपको दिया पी डी सी दिया डी सी एम में, मैंने आपको दिया क्या पी डी सी दिया किसमें, डी एम एफ में। क्या प्रोडक्ट बनाओगे जरा बताएंगे मुझे, क्या क्या प्रोडक्ट बनेगा। यहां पर तो क्या बनेगा, यहां पर बनेगा ये एसिड में कन्वर्ट करता है। डीसीएम जब होता है पीडीसी के साथ तो एल्डिहाइड में लेकर जाता है बच्चे। ये छोटी छोटी बातें भी मार्क्स दे जाती है। और डीएमएफ किसमें लेकर जाता है, एसिड में लेकर जाता है। ये छोटी सी बात ध्यान रखना, क्लियर है भाई, ये छोटी सी बात यहां पर ध्यान रखना है। इस तरीके की कहानी चलेगी। एंड ये तो हो गया प्राइमरी अल्कोहल का। अब यहां पर अगर हम बात करें हाइड्रोकार्बन्स को कैसे ट्रीट किया जाता है, मान लो मेरे पास ये एक रिएक्शन है, ये एक रिएक्शन है आपके पास, और आपने क्या लिया, सी एच थ्री है यहाँ पर, आपने के एम एन ओ फोर यहाँ पर डाला है, के एम एन ओ फोर डाला है, आप एसिडिक एल्कलाइन जो डालना है डालो, एसिडिक डाल दो, एल्कलाइन डाल दो। ये पर्टिकुलरली किसमें ले जाएगा इसको बच्चे, गजब की ही बात है, ये इसको एसिड में ले जाएगा। ठीक है, किसमें लेकर जाएगा, एसिड में लेकर चला जाएगा। जैसे कि यहां पर मान लो ये एक और रिएक्शन, समझो जितने एग्जांपल देखोगे बस एक अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, है ना। यहां पर एक इस बेंजाइल के बराबर में एक अल्फा हाइड्रोजन यहां पर होना चाहिए, तो ये इसको भी एसिड में ले जाएगा, यहां पर ये इसको भी एसिड में ले जाएगा। ध्यान रखना एक अल्फा हाइड्रोजन मुझे चाहिए ही चाहिए, यानी कि सर अगर तीनों सी एच थ्री होते, तीनों सी एच थ्री होते तो क्या रिएक्शन होती, नहीं बच्चे, नो ऑक्सीडेशन, इसका कोई भी ऑक्सीडेशन नहीं होता, चाहे कितना भी ये स्ट्रोंग हो। यहां पर ध्यान रख लेना, ये नो ऑक्सीडेशन रिएक्शन शो करता है। कुछ यहां पर एसिड नहीं बनाओगे, मगर हाँ एक अल्फा हाइड्रोजन हो, CH2 होंगे तो भी हो जाएगा, CH2 CH3 होगा तो भी हो जाएगा, CH3 है तो तो हो ही गया, CH2 CH3 होता तो भी COH बन जाता, मगर यहां पर पर्टिकुलरली ध्यान रखना एक अल्फा हाइड्रोजन चाहिए, नो अल्फा हाइड्रोजन, तो इधर हम क्या कहेंगे, इधर ये कोई ऑक्सीडेशन शो नहीं करेगा। इसमें एक और पार्शियल ऑक्सीडेशन भी देख लेते हैं ना, एक छोटी सी रिएक्शन इटार्ड रिएक्शन करके है, मान लो वो आ जाए तो कैसे करेंगे। तो बच्चे एक छोटा सा पॉइंट लिख लेना कि पार्शियल ऑक्सीडेशन के लिए हम कौन सा रिएजेंट यूज करते हैं। पार्शियल ऑक्सीडेशन समझ रहे हो, मतलब कि एसिड नहीं, CHO तक ले जाना, CHO तक ले जाना। पार्शियल ऑक्सीडेशन ऑफ अगर हाइड्रोकार्बन्स की बच्चे बात कोई कर रहा है आपसे, तो यहां पर हमारे दिमाग में एक रिएक्शन आती है जिसका नाम क्या है, इटार्ड रिएक्शन। क्या रिएक्शन का नाम है भाई, इटार्ड रिएक्शन उसको हम बोलते हैं। जैसे कि यहां पर लिख लेना इटार्ड रिएक्शन, ठीक है। वो बेसिकली ये आपको देखना है कि ये C R O two C L two acidic medium साथ प्रोवाइड होता है, अगर ऐसा है तो आपका जो हाइड्रोकार्बन है वो सी एच ओ में जाएगा, सी ओ ओ एच में नहीं जाएगा बच्चे, ये ध्यान रखना है। जैसे कि मान लो मेरे पास ये एक एग्जाम्पल है और यहाँ पर एक तरफ यहाँ पर सी एच थ्री है, एक तरफ आपको डाला है के एम एन ओ फोर बच्चे, और एक तरफ डाल दिया क्या, इटार्ड रिएक्शन डाल दिया, इटार्ड रिएजेंट डाल दिया, C R O two C L two H plus में डाल दिया। तो ध्यान रखना दोनों तरफ प्रोडक्ट अलग होंगे। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सी एच ओ दिखाया जाएगा और इधर के एम एन ओ फोर में बच्चे क्या दिखाया जाएगा, के एम एन ओ फोर में सी ओ ओ एच दिखाया जाएगा। ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। तो यहां था आपका अल्कोहल वाली बातें हमने कवर की हैं। अब नेक्स्ट पड़ाव पे बढ़ते हैं, that is oxidation of alkene. Oxidation of alkene हमें पढ़ना है। आइए समझते हैं इसके अंदर क्या-क्या चीजें बेसिकली हमें देखनी है। एक अल्कीन की ऑक्सीडेशन कैसे हो सकती है, या तो आप इसका क्या बना दो भाई, मान लो मेरे पास ये अल्कीन है, अल्कीन की जगह इसमें ऑक्सीजन का आना ही ऑक्सीडेशन है। तो ऑक्सीडेशन कैसे हो सकता है बच्चे, ऐसे हो सकता है कि हम इपोक्सीडेशन करा दें। तो एक प्रोसेस यहां पर हम इपोक्सीडेशन की पढ़ेंगे, ठीक है, इपोक्सीडेशन कैसे होगा वो पढ़ेंगे। या फिर हो सकता है कि यहां पर दोनों जगह OH लगा दे, यानी कि डाइओल फॉर्मेशन कर दे। डाइओल फॉर्मेशन के बाद आपसे पिनाकोल पिनाकोलोन रिएक्शन करवा दे, जो कार्बोकेटाइन इंटरमीडिएट में आपने कहीं पढ़ी होगी, जुड़ती हैं चीजें इस तरीके से। तो यहां पर ये क्या होता है, डाइओल फॉर्मेशन, डाइओल फॉर्मेशन, ठीक है। और यहां पर reagents एक पार्ट है, ये चीजों को जोड़ेगा। अपने इंटरमीडिएट्स, जब मैं इंटरमीडिएट्स में बहुत सारी चीजें देखी होंगी, जैसे कि अब डाइओल बना देते हो, डाइओल बनाते ही सबसे पहला दिमाग में जो रिएक्शन आती है वो पिनाकोल पिनाकोलोन रीअरेंजमेंट ही आती है। H प्लस वहां पर प्रोवाइडेड होता है, तो वहां पर वो वाली रिएक्शन भी एक बार इससे कनेक्ट करके देख लेना भाई। और एक हो सकता है आप ऑक्सीडेटिव क्लीवेज करवा दो, है ना। डबल बॉन्ड का जब हम तोड़ते हैं तो दोनों तरफ ऑक्सीजन लगा देते हैं, वो वाला ऑक्सीडेटिव क्लीवेज। तो इस तरीके की रिएक्शन चल सकती है। सबसे पहले बच्चे हम क्या पढ़ने वाले हैं, इपोक्सीडेशन ऑफ अल्कीन पढ़ने वाले हैं, यानी कि हमारी जो हेडिंग होने वाली है वो क्या होगी, इपोक्सीडेशन ऑफ अल्कीन बच्चे हम पढ़ने वाले हैं। यहां पर सबसे पहला रिएजेंट जो दिमाग में आता है वो MCPBA आता है, मेटा क्लोरो पर बेंजोइक एसिड, मेटा क्लोरो पर बेंजोइक एसिड। जैसे कि ये इस तरीके से आपके पास C double bond O, O, O H और यहां पर मेटा पे, इसे बोला जाता है मेटा क्लोरो पर बेंजोइक एसिड। ये रिएजेंट यूज होता है फॉर इपोक्सीडेशन। मान लो सिर्फ MCPBA लिख के आ गया, आपको दिमाग लगाना है कि भाई यहां पर पर्टिकुलरली हो क्या रहा है, यहां पर इपोक्सीडेशन हो कैसे रही है, ये आपको अगर दिमाग लगाना है तो किस तरीके से रिएक्शन जाएगी, आइए समझते हैं। मान लो हमारे पास यहां पर है, अ, अल्कीन हमने लिया, तो अल्कीन क्या करेगा, अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसको देगा, है ना, और फिर ये एक ऑक्सीजन, यहां से एक ऑक्सीजन निकल के इसके पास चला जाएगा, ठीक है। वापिस से ये एक, इसका एक ऑक्सीजन खाएगा, इसका एक ऑक्सीजन खाएगा, तो इधर क्या आएगा, इपोक्साइड बन जाएगा, और इधर ये एक ऑक्सीजन हटाकर आपके पास जो पीएच था वो पीएच एज इट इज रहेगा, और यहाँ पर एक बीच वाला ऑक्सीजन गया है तो OH वैसे का वैसा ही रहेगा, ये क्लोरीन। ये आपका प्रोसेस होता है, ये इपोक्साइड बन गई है, यहाँ पर क्या बन गया है, इपोक्साइड बन गई है। तो यहाँ पर ध्यान रखना, ये सबसे पहले इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पर दी जाती है। अब एक क्वेश्चन आता है कि आ, क्या फेवर करेंगी चीजें, है ना, सबसे पहले फेवर क्या करेगी, तो ध्यान रखना, यहां पर ध्यान रखना MCPBA के बारे में, एक तो सिन एडिशन होगा, सिन एडिशन होगा, दोनों ऑब्वियसली सिन एडिशन होगा, एक तरफ ही ऑक्सीजन आएगी, है ना, एक तरफ ही ऑक्सीजन आएगी। तो दूसरी बात यहां पर मोर न्यूक्लियोफिलिक, जितना ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक आपका ऑक्सीजन है, है ना, जितना सॉरी जितना ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक आपका अल्कीन है, more nucleophilic your alkene more will be the epoxidation, ये ध्यान रखना। यहां पर हम कहेंगे मोर न्यूक्लियोफिलिक अल्कीन, जितना ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक भैया आपका अल्कीन है उतना ही ज्यादा इपोक्सीडेशन होगा, more will be the epoxidation, उतना ही ज्यादा इपोक्सीडेशन होने वाला है। समझाएंगे, समझाएंगे कैसे काम करेगा। मान लो एक तरफ डोनेटिंग ग्रुप लगा हुआ है अल्कीन के और एक खाली अल्कीन है, तो डोनेटिंग ग्रुप जहां पर उसको ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक कर रहा है उसका इपोक्सीडेशन होगा। अगर हम बात करें कॉन्जुगेटेड अल्कीन और नॉन कॉन्जुगेटेड अल्कीन में, नॉन कॉन्जुगेटेड अल्कीन का पहले इपोक्सीडेशन होगा, याद रखना नॉन कॉन्जुगेटेड अल्कीन का पहले इपोक्सीडेशन होगा, ये ध्यान रख लेना भाई, इसका नॉन कॉन्जुगेटेड अल्कीन का इपोक्सीडेशन पहले होता है as comparison to conjugated alkene.
बोलो हाँ या ना? अरे बोल तो दो। तो अगर हम बात करते हैं, मान लो एग्जाम्पल हम लेते हैं, यहां पर एग्जाम्पल हमने लिया जैसे कि ये है, ठीक है, ये हमारे पास है। अब भाई हमारे पास किस दो, दो अल्कीन है, सेलेक्टिविटी वाली बातें आ गई है, मेटाक्लोरो परबेंजोइक एसिड आ गया है। अब ये किस अल्कीन का ऑक्सीडेशन करेगा, यही तो सवाल है ना। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं भाई, अल्कीन देख के इपोक्सीडेशन कराना आपसे कौन पूछेगा। हाँ, कई लोगों को एमसीपीबी ही नहीं पता तो, तो भैया गोली हो गया मामला, इसका ध्यान रखना। एल्कीन दिखा, एमसीपीबी दिखा, इपोक्सीडेशन जरूर होएगा। अब कहां होगा, यहां पर देखो, इसके पास ये कितने अ, अल्फा हाइड्रोजन है, इधर दो अल्फा हाइड्रोजन है, इधर दो अल्फा हाइड्रोजन, ये चार अल्फा हाइड्रोजन से स्टेबलाइज है। ये कितने, ये वाली एल्कीन चार से तो है और तीन यहां पर है, ये सात अल्फा हाइड्रोजन से ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक है, मतलब कि यहां पर ये डोनेटिंग ग्रुप लगा हुआ है, एक तरीके से डोनेटिंग ही लगा हुआ है ना प्लस आई से, तो ये वाली इपोक्सीडेशन होगी, इधर इपोक्सीडेशन पहले होगा, याद रखना यहां पर इपोक्सीडेशन होगा एज कंपेरिजन टू दिस, इधर होगा, क्लियर है। अब यहां पर क्या होगा, ये कॉन्जुगेशन है, ये नॉन कॉन्जुगेशन है, ये कॉन्जुगेशन में है, तो अभी अभी बताया है सर नॉन कॉन्जुगेटेड वाले का इपोक्सीडेशन करा दो शांति से, तो इसका इपोक्सीडेशन करा के आना है रेदर देन ये छोटे छोटे पॉइंट ध्यान रख लिया करो भाई। यहां पर क्या करने वाले हो भाई, देखो समझो, ये वाली एल्कीन कितने आ, अल्फा हाइड्रोजन से हाइपर कॉन्जुगेशन में है, हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट भी क्या है, एक डोनेटिंग ही ग्रुप है, प्लस एच जिसे प्लस एच कहते हैं, प्लस एच हाइपर कंजुगेशन जहां लग रहा होता है वो भी एक डोनर ग्रुप की तरह ही काम कर रहा होता है। ये अगर एल्कीन देखे तो दो अल्फा हाइड्रोजन, दो अल्फा हाइड्रोजन, ये, ये चार अल्फा हाइड्रोजन का हाइपर कंजुगेशन लेकर बैठा है, ये अल्कीन भी चार अल्फा हाइड्रोजन का लेकर बैठी है, मगर ये अल्कीन चार और चार आठ अल्फा हाइड्रोजन का लेकर बैठी है। आ, क्या स्टेबलाइजेशन फैक्टर या फिर हम कहें डोनेटिंग, डोनेटिंग पावर आठ अल्फा हाइड्रोजन की है, तो इसकी इपोक्सीडेशन यहां पर होगी, ये ध्यान रखना, यहां पर इपोक्सीडेशन बनेगी, इधर ये दोनों एल्कीन एज इट इज रहेगी। क्लियर है भाई। थोड़ा सा मान लो इसमें और कॉम्प्लेक्स आपसे कर दिया, मान लो कुछ इस तरीके का ये क्वेश्चन आपसे गिवन है। अब ये आसान है बिल्कुल भी, इसको कोई मुश्किल कह रहा है तो गलत बात है, इतना चीख चीख के क्यों आपको पढ़ा रहे हैं। Na liquid NH3, sir यहां पर तो मुझे ध्यान है कि आपने बर्च रिडक्शन के बारे में बातें करी हुई है, और बर्च रिडक्शन में अगर आपका ग्रुप इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है तो डबल बॉन्ड, जो तीन बॉन्ड से अब दो डबल बॉन्ड होने वाले हैं, तो वो दो double bond electron donating group के क्लोज बनेंगे या अवे बनेंगे, क्या ख्याल है आपका, जरूर बताइएगा।
ऑब्वियसली बताना है ही। तो यहाँ पर आपके पास क्या बनेगा, यहाँ पर क्लोज बनते हैं बच्चे, तो इधर आपके पास ये बन गया, इधर ओ एम ई, ये मेरा क्या आ गया, पी आ गया। अब बच्चे इधर एम सी पी वी ए डाल दिया, इधर उसने क्या किया भाई, मैं एम सी पी वी ए डाल रहा हूं, सारे reagents हम रिवाइज कर रहे हैं ना, एक मतलब कि बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर्स हैं ये दो लेक्चर्स, अगर आप देख लोगे तो आपको बहुत ज्यादा सीखने को मिलेगा, चीजें ना एकदम और आपके करीब आती जाएंगी। इस अल्कीन को करूं या इस अल्कीन को? सर यहां पर तो यार इतना जबरदस्त प्लस एम डोनेटिंग ग्रुप लगा हुआ है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, तो इस अल्कीन, ये अल्कीन ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक है, ये ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक है, तो बच्चे इसी का ही तो होगा, इसी का ही तो इपोक्सीडेशन होगा। अरे बिल्कुल सही, ये हो गया क्या इपोक्सीडेशन, ये आपका क्या बन गया, प्रोडक्ट बन गया। बोलो हाँ या ना, कोई समस्या? अब एक काम हो सकता है कि स्टीरियो chemistry आपसे पूछ ले, उसमें तो आप एक्सपर्ट हो, उसमें आप परेशान थोड़ी ना होगे, परेशान बिल्कुल नहीं होगे। मान लो ये सी एच थ्री मेंशन कर दिया ऊपर, तो अब जो इपोक्साइड बनेगा बच्चे वो कहाँ बनेगा, ये ध्यान रखना, इपोक्साइड जो बनेगा वो नीचे की तरफ बनेगा। कहाँ बनेगा जी? नीचे की तरफ बनेगा। इतनी सी बात क्या आप अपने भेजे में या फिर अपनी है ना जो संदूक है आपका, ज्ञान का संदूक जो है उसमें डाल लोगे? और भाई ये ना पेपर के बाद भी ऐसा होता है, जैसे जैम जब हो जाएगा तो ना ज्ञान ऐसे गिराते हुए आ रहे होते हो, मतलब कि भाई जैसे पेपर हुआ, पेपर से लेकर सेंटर से घर तक आओगे तो आधा ज्ञान धीरे धीरे ऐसा गिर रहा होगा। ये रियलिटी है, अच्छे अच्छों के साथ होता है, सबके साथ। हमने भी जब जैम दिया था, जैम देने के बाद उसके बाद तो मतलब कहाँ गया सारा ज्ञान कुछ महीने तक तो, क्योंकि होश ही नहीं था कि बस पेपर हो गया है, कुछ बस मौज मस्ती में लगे हुए हैं, मौज मस्ती में लगे हुए हैं। तो हाँ ठीक है, जब आपके सर ने मौज मस्ती करी है कुछ महीने जैम के बाद, तो आप भी आराम से एक महीना तो अपने आप को दे सकते हो। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही पढ़ाई को काट ही दिया, एकदम कॉपियों को संदूक में रख के ताला मार के चाबी कहीं फेंक दिया, ऐसा नहीं करना। पढ़ते रहना है, थोड़ा सा सेमेस्टर वेमेस्टर का देखते रहना पेपर के बाद, फिर हाँ दो तीन महीने, एक डेढ़ महीने के बाद वापस से भैया चीज़ों को रिवाइज करना, क्योंकि इस लाइन में आगे अभी बहुत सारे एग्जाम है, पढ़ते लगातार रहना है, ठीक है। एक ब्रेक मिलेगा आपको जैम के बाद। अब आप कहोगे सर कहाँ अभी इतनी अच्छी बातें आप कर रहे हो, अभी तो हम इसी के बारे में सोच रहे हैं। कोई बात नहीं, बस जल्दी ही आप अपनी थोड़ा सा फ्री फील करोगे, है ना, बल्कि आपको फिर ये ये चीज़ याद आएगी कि हाँ ठीक है, अच्छे से पढ़ी तो रहे थे, मजा ही तो आ रहा था। अब बच्चे ध्यान रखना, कभी जैसा OH जैसा ग्रुप लगा हुआ हो तो यहां पर क्या होता है, यहां पर एमसीबीबी का ऑक्सीजन इसके साथ क्या करता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है। यहां पर क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग करते हैं। तो जिस स्टीरियो पे ये OH लगा हुआ है उसी स्टीरियो पे इस वक्त, जैसे कि ये OH कहां लगा हुआ था, ऊपर की तरफ लगा हुआ था, तो बच्चे ऊपर की तरफ ही।
इपोक्साइड बनेगी। यहां पर सी एच थ्री कहां, सी एच थ्री थोड़ी ना भाई, सी एच थ्री थोड़ी ना हाइड्रोजन बॉन्डिंग करेगा, ओ एच कर लेगा। हाँ अगर मान लो कोई ऐसे आपको तंग करे, कोई परेशान करे, ये तो गलत बात है आपको परेशान करना। मान लो कोई कह रहा है कि ओ एच की जगह ओ एसीटेट कर लें, भाई इसके पास तो हाइड्रोजन ही नहीं है, इसके पास हाइड्रोजन ही नहीं है, तो ये हमारे इस एमसीपीबी के साथ क्या हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेगा, तो ये नो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। तो अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग का कोई स्टेबलाइजेशन फैक्टर है ही नहीं तो इससे अपोजिट ही स्टीरियो बनानी है, ओ यहां पर, ठीक है। यहां पर तो ये वाला हाइड्रोजन और एमसीपीबी वाला ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रहे होते हैं, इसलिए पर्टिकुलरली हम कहते हैं ये एक ऊपर बनेगा, जबकि ये वाला कहां बनेगा, नीचे की तरफ बनेगा, ये ध्यान रखना। क्लियर है भाई? इतनी छोटी छोटी बातें। गड़बड़ कहां आ जाती है सर? फिर अगर यहां पर बात करें और कोई रिएजेंट है तो एक बात और समझो, जैसे कि मान लो आपके पास ये आपके पास एक गिवन है, ठीक है, इधर एमसीपीबीए अगर किसी ने डाला है तो यहां पर एक प्रोसेस हो जाती है बेयर विलेजर ऑक्सीडेशन का, यानी कि वो क्या कर देता है, यहां पर ऑक्सीजन ला के, अभी ये पढ़ेंगे, ये आएगा आपके पास, ये इस तरीके से इपोक्साइड, बेयर विलेजर ऑक्सीडेशन में क्या होता है, जैसे बेयर विलेजर ऑक्सीडेशन ये प्रोसेस होती है, आर ओ आर है, ऑक्सीडेशन ऑफ कीटोन में हम पढ़ते हैं। बेयर विलेजर ऑक्सीडेशन में एक तरफ आपका क्या आ जाएगा, ऑक्सीजन आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर इसने इस कार्बोनिल, इस कीटोन का भी ऑक्सीडेशन कर दिया, एल्कीन का भी ऑक्सीडेशन कर लिया, इसीलिए हम पर्टिकुलरली एक और रिएजेंट भी लेते हैं H two O two O H basic medium में, पर्टिकुलरली बेसिक मीडियम में कोई भी बेयर विलेजर ऑक्सीडेशन नहीं होगी, ये ध्यान रखना। यहां पर क्या बनेगा, सिर्फ इपोक्साइड बनेगा। यहां पर टेंडेंसी होती है कि ये प्रोडक्ट भी मिल जाए, ये प्रोडक्ट, हालांकि ये भी इपोक्साइड के लिए ही फेवरेबल होती है, मेजर इपोक्साइड के लिए फेवरेबल होता है आपका एमसीबीए, मगर फिर भी बेयर विलेजर ऑक्सीडेशन भी यहां पर इस, कुछ परसेंटेज में ये प्रोडक्ट भी मिलने लगेगा। इसीलिए यहां पर हम कहते हैं, अगर आपको ध्यान रखना है कि एमसीबीबी की एक लिमिटेशन क्या है, एमसीबीबी की एक लिमिटेशन ये छोटी सी ध्यान रखना, अगर प्रेफरेबली पूछी जाए तो ये ध्यान रखना कि सिर्फ अगर ऐसा कीटोन और अल्कीन एक साथ हो तो अगर मैं H two O two O H medium basic medium में लूंगा तो बेयर विलेजर ऑक्सीडेशन नाम वो पढ़ना है अभी, बेयर विलेजर ऑक्सीडेशन नाम की कोई चीज ही नहीं होगी, सिर्फ इपोक्सीडेशन ही होगा। मगर हाँ यहां पर दोनों प्रोडक्ट मिलने के चांसेस बन जाते हैं। तो एक छोटी सी बात ये ध्यान रख लेना प्लीज, अगर ऐसा सेपरेट वाला सिस्टम आ रहा है तो ऐसा सेपरेट वाला सिस्टम, हाँ इसके साथ एक अल्कीन और आ रही है तो एमसीपी भी उसी को ही ऑक्सीडाइज कर रहा था, जैसे कि आपने देखा अभी पीछे एक एग्जांपल, तो एल्कीन उसी एल्कीन को ऑक्सीडाइज कर रहा था, मगर कुछ एक ये पर्टिकुलर ये वाला एग्जांपल आपको ध्यान रखना है, इसलिए ये वाला एक रिएजेंट भी ध्यान रखना, ये हमेशा यूज्ड फॉर इपोक्सीडेशन, ये हमेशा इपोक्सीडेशन के लिए ही यूज होता है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है जी, क्लियर है।
चलिए अब हमें देखना है डायोल्स का फॉर्मेशन। मान लो आपके पास ये बच्चे अल्कीन है, है ना, इस अल्कीन को आप इस तरीके से भी बना सकते हो, है ना, डायोल बना सकते हो। अब इसमें भी दो चीज आ जाती है, एक आती है कि सेम स्टीरियो में बन जाए या फिर ऐसे दिखा, मतलब कि एक अपोजिट एंटी डायोल बन रहा है। एक बच्चे आती है आपके पास क्या, सिन डायोल, कुछ इस तरीके से मान लो, कुछ इस तरीके से यहाँ पर ओ एच आ रहा है और दूसरा आ रहा है क्या, ओ एच, कुछ इस तरीके से हमारे पास आ रहा है सिन और हमारे पास एंटी। तो इसमें पर्टिकुलरली मेरे को आपको दो तीन रिएजेंट बताने हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। तो यहाँ पर लिखना, डायोल्स की अगर हम फॉर्मेशन कर रहे हैं, डायोल्स की फॉर्मेशन कर रहे हैं तो ध्यान रखना हमारे पास एक होता है सिस डायोल बनने का चांसेस कि भाई दोनों एक साइड लगे, है ना, दोनों एक साइड लगे, या तो दोनों ऊपर या दोनों नीचे, ठीक है, वो सिस डायोल है। और एक बच्चे आपके पास क्या आता है, एक एंटी डायोल बनने का चांसेस होता है, सिस डायोल एंड एंटी डायोल्स। मतलब कि इसमें आपके पास पर्टिकुलरली ये ध्यान रखना है OSO4, है ना, OSO4 और एक NMO एक को ऑक्सीडेंट की तरह काम करता है, ये को ऑक्सीडेंट होता है, है ना। आपको OSO4 major ध्यान रखना है, ये क्या बनाता है, सिस डायोल बनाता है। दूसरा बच्चे एक वुडवर्ड रिएजेंट होता है, वुडवर्ड रिएजेंट, है ना, आपने पढ़ा होगा यार, ये तो कभी ना कभी सुना होगा, Woodward and Prevost, Woodward and Prevost सुना है ये, प्रीवोस्ट एंड वुडवर्ड। प्रीवोस्ट क्या देता है, एंटी देता है। इसमें बहुत मेजर सा एक डिफरेंस होता है, एक बहुत छोटा सा डिफरेंस होता है सिर्फ। ये देखो इधर इस टी से ध्यान रखना, एंटी, टी से एंटी। यहां पर क्या होता है, I2 होगा आपका, सिल्वर का सॉल्ट होता है इस तरीके से, Ag पॉजिटिव, एंड बच्चे ये एनहाइड्रेस कंडीशन में होता है, यहां पर पानी का नामो निशान नहीं होता, एनहाइड्रस कंडीशन बच्चे ये होती है। मगर यहां पर वुडवर्ड रिएजेंट भी सेम यही होता है, I2 होता है और मेरे सिल्वर का एक सोल्ट इस तरीके से आपको एसीटेट का सोल्ट दिखाया जाता है, मगर यहां पर पानी भी होता है। भाई वुड है, वुड को पानी चाहिए ही चाहिए, तो ये वुड वाला क्या बनाता है, सिस डायोल बनाता है, प्रीवोस्ट वाला क्या बनाता है, एंटी डायोल बनाता है। ये छोटी छोटी बारीक बारीक बातें आपको ध्यान रखनी है। जैसे कि पहले हम सबसे पहले OS4 की कुछ बातें कर लेते हैं, है ना, बस इसमें ध्यान रखना है। यहां पर पर्टिकुलरली वही बात ध्यान रखना है कि एक तो सिस डायोल बनेगा, दूसरी बात जो ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच एल्कीन होगी वही ऑक्सीडाइज होगा, उधर ही अल्कोहल आएगा, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन अपने देंगे। पहले एल्कीन इस ओस्मियम O4 को इलेक्ट्रॉन, मतलब बेसिकली ये इस तरीके से होता है, O S double bond O double bond O double bond O double bond O, तो यहां पर पहले अल्कीन यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देती है, फिर इस तरीके से डायोल क्रिएशन होती है। मतलब कि आपको क्या चाहिए, more electron rich alkene more will be the diol formation, यानी कि इलेक्ट्रॉन रिच एल्कीन की डायोल फॉर्मेशन ज्यादा पहले होगी, ठीक है। इलेक्ट्रॉन रिच Alkene preferably form diol, prefers first, बस ये ध्यान रख लो इतना। जैसे कि मैं एग्जांपल आपको देता हूं, मान लो सिंपल सा एक हमारे पास ये है भाई, ध्यान ही रखने वाली बातें हैं, सारी चीजें आपको ध्यान रखने वाली है। एन एम ओ होगा यहाँ पर, को ऑक्सीडेंट है ना, इसका सपोर्टर होता है। यहाँ पर ये क्या करेगा, ये मान लो मेरे पास ये क्या है, अल्कीन है, यहाँ पर मैंने ओस्मियम ओ फोर लिया, एन एम ओ यहाँ पर शो होकर दिखाया जाएगा। ये इधर क्या होगा, इधर आपका ओ एच और ओ एच, ये दोनों क्या आएंगे बच्चे, सेम साइड पे आएंगे, दोनों क्या आएंगे, सेम साइड पे आएंगे। जैसे कि ये एग्जांपल्स कुछ देखते हैं, किधर लगाना है, किधर हम पहली बार डायोल की फॉर्मेशन करें। यहां पर अगर इधर आपसे कोई पूछ रहा है डायोल की फॉर्मेशन कहां करनी है, भाई ये डोनेटिंग ग्रुप है, C S three C S three है, तो हमने कहा मोर इलेक्ट्रॉन रिच साइड ही हम डायोल बनाएंगे, यानी कि हम डायोल कहां बनाएंगे, इधर डायोल बनाएंगे, ये ध्यान रखना। यहां पर हम कहां बनाएंगे, डायोल इधर बनाएंगे पर्टिकुलरली। अब ये क्या है बच्चे, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है ना, सी ओ ई टी एस्टर लगा हुआ है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा हुआ है, तो इधर या इधर, इधर बनाना पड़ेगा हमें डायोल, कहां बनाना पड़ेगा, यहां बनाने पड़ेंगे, ये ध्यान रखना। इस डायोल को हमें इधर दिखाना पड़ेगा। बोलो हाँ या ना, कोई समस्या? ये एज इट इज, ठीक है। इधर डायोल दिखाया जाएगा पर्टिकुलरली, वहां नहीं दिखाया जाएगा। ये डायोल कहां दिखाया जाएगा, इधर, है ना। इसको और भी थोड़ा सा ठीक लिख लो, ओ एच ओ एच, क्लियर है। चलिए एक ऐसा एग्जांपल मान लो आपके पास आ जाए, ये सिंपल सा एक एग्जांपल आ जाए, ये एनहाइड्रस है, एनहाइड्रस वाला क्या करता है, ये है sir Prevost, Prevost reagent, T से ध्यान रखना एंटी, यानी कि अगर एक ऊपर बनाया जा रहा है तो दूसरा बच्चे नीचे बनाया जाएगा, एंटी डायोल बनाया जाता है, इसके बारे में इतना ध्यान रखेंगे। इधर क्या बनेगा बच्चे, यहां पर पर्टिकुलरली क्या बोलोगे आप कि इधर तो आप सिस डायोल बनाओगे, ओ एच ओ एच, यहां पर आप क्या बनाने वाले हो, सिस डायोल बनाने वाले हो। तो ये डायोल वाली छोटी छोटी बातें आपको ध्यान रखनी है, आराम से इसको समझना है किस तरीके से काम होगा। इलेक्ट्रॉन रिच वाला पहले ऑक्सीडाइज होता है, ये भी ध्यान रखना, इलेक्ट्रॉन रिच वाला पहले ऑक्सीडाइज होता है। इससे नेक्स्ट एक प्रोसेस हमें देखनी है ओजोनोलिसिस की भी, है ना, वो भी एक बार हम समझ लेते हैं ना। ओजोनोलिसिस हमें बेसिकली पढ़ना है, ये भी सिंपल सा है, एक बार देख लो, ये भी ऑक्सीडेशन का ही बच्चे प्रोसेस है। जैसे कि मान लो आपके पास कुछ इस तरीके से एक सिस्टम लिया हुआ है, R R double bond R और यहां पर क्या आर ले लिया, ठीक है जी। यहां पर अगर आपके पास क्या डाला हुआ है, यहां पर ओ थ्री डाला हुआ है, एम ई टू एस डाला हुआ है, तो ये क्या करेगा, इधर क्लीवेज हो जाएगा, एक ऑक्सीजन इसको जाएगा, एक ऑक्सीजन इधर चला जाएगा, यहां पर आपके पास क्या बनेगा, double bond O plus R double bond इधर आर, ठीक है, या फिर इसको इस तरीके से दिखा दो, ये डबल बॉन्ड। ये भाई बेसिकली आपको चीजें ध्यान ही रखनी है भाई, है ना। अब हम बिल्कुल, हम क्या कर रहे हैं, हम रिएजेंट उठा रहे हैं, वो करता क्या है, एक रिवीजन है ना, क्योंकि अगर इसको अगर हम एक एक मैकेनिज्म लेने जाएंगे तो भैया एक चीज ही पढ़ पाएंगे, एक ही चीज पढ़ पाएंगे, ठीक है। तो वो वाली चीज नहीं करनी है, हमने पूरा कोशिश करा है सब कुछ कवर हो जाए। अब इसके अंदर भी अगर हम बात करें, इसके अंदर भी हमारी जो रिडक्टिव ओजोनोलिसिस होती है और एक ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस होती है, ठीक है। यहाँ पर ध्यान रखना, ओजोनोलिसिस भी जो होती है वो भी एक होती है बच्चे रिडक्टिव ओजोनोलिसिस, समझाऊंगा कैसे। एक होगा बच्चे रिडक्टिव ओजोनोलिसिस और एक होता है क्या, ऑक्सीडेटिव, है ना, मतलब कि ये ऑक्सीडेटिव में ओवर ऑक्सीडेटिव चली जाती है, वो भी हम बात करेंगे। जैसे कि यहाँ पर ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस अगर हम कह रही हैं, देखो जनरली यहां पर बच्चे क्या बनता है, यहां पर अगर हमारे पास ये O3 हो गया, Me2S हो गया, ठीक है, इस तरीके से हो गया, मगर यहाँ पर O3 और H2O2 होता है, ठीक है, यहाँ पर O3 और H2O2 होता है, ये ध्यान रखना, ये एसिड की तरफ आपको लेकर जाएगा, जबकि ये किसकी तरफ लेकर जाएगा, एल्डिहाइड की तरफ, ये ध्यान रखना, ये एल्डिहाइड की तरफ लेकर जाएगा। कैसे होगा बात करेंगे, O3 हो पानी के साथ चल जाएगा तो भी ये एल्डिहाइड की तरफ ही लेकर जाएगा। जैसे कि एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूं, मान लो ये इस तरीके से है, यहाँ पर हाइड्रोजन है, यहाँ पर क्या है आर है और यहाँ पर आर है। आपके पास एक बार आया O3 Me2S के साथ दे रहा है और एक बार बच्चे आपको दे रहा है O3 H2O2 के साथ दे रहा है, तो कैसे रिएक्शन जाएगी वो देखते हैं। यहां पर ये टूटेगा, ठीक है, ये टूटेगा तो यहां पर ये क्या बनेगा, एल्डिहाइड बनना चाहिए था, मगर H2O2 है तो ये क्या बनेगा, एसिड बनेगा। हाँ, इधर ये कीटोन ही बनेगा, इधर ये क्या बनेगा, कीटोन ही बनेगा, कोई समस्या नहीं है, मगर इधर एल्डिहाइड बनेगा, यहां ध्यान रखना, ये एसिड टूटेगा इस तरीके से और ये एल्डिहाइड, सॉरी अल्कीन टूटेगी और ये एल्डिहाइड, और फिर यहां पर कीटोन एसिड। तो इसे रिडक्टिव कहा जाता है, इसे ऑक्सीडेटिव कहा जाता है। H2O2 particularly ध्यान रखना, H2O2 जब जब होगा, H2O2 आपके साथ जब जब होगा तो ध्यान रखना यहां पर इधर या तो आपके पास Zn, Zn mention होगा, ठीक है, O3 ZnH2 mention होगा, या फिर आपको कह देंगे Zn S A C O H, acetic acid, ठीक है। तो ये क्या देंगे, जिंक और Me2S जब भी होगा तो आपका रिडक्टिव, और हाँ अगर H2O2 है ना, हाइड्रोजन परऑक्साइड होगा तो आपका क्या बनेगा, एसिड बनेगा। ये छोटी सी बात ध्यान रखना। वही बात है, ऑक्सीडेशन होगा कहां पर, ऑक्सीडेशन कहां पर पहले होगा, जहां पर आपका क्या लगा होगा, डोनेटिंग ग्रुप लगा होगा। मान लो इसको ऑक्सीडाइज करना है तो कैसे करेंगे भाई, कौन सा टूटेगा, ये अल्कीन टूटेगी या ये अल्कीन? भाई डोनेटिंग ग्रुप ये क्या है, ये ज्यादा डोनेटिंग ग्रुप है, ये क्या लगा रहा है सर, प्लस एम, ये अपने आ, इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करके इसे ज्यादा डोनेटिंग साइट बना रहा है, तो ये मोर न्यूक्लियोफिलिक है, मोर न्यूक्लियोफिलिक पहले जाएगी, इसको बीच में से ऐसे तोड़ो, यहां पर एक ओ डबल बॉन्ड इधर OME आएगा। अब यहां पर आपके पास ऑप्शन था, यहां पर आपके पास क्या ऑप्शन था, इधर कि ये मैं एसिड बनाऊं या एल्डिहाइड, तो यहां पर एल्डिहाइड बनेगा। क्यों? क्योंकि Me2S है, ये एल्डिहाइड बनाता है, ये ध्यान रखना। क्लियर है? कोई समस्या, कोई दिक्कत? क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। यहां पर एक और ये हमारे पास क्वेश्चन है, यहां पर देखो क्या बना के आने वाले हो आप, क्या बनाकर आने वाले हो। सबसे पहले P क्या होगा, P ये बर्च रिडक्शन, सर फिर से बर्च रिडक्शन, तो बर्च रिडक्शन में हमें क्या ध्यान रखना होता है, जल्दी से बता दो बच्चे। बर्च रिडक्शन में ध्यान ये रखना होता है कि जो डबल बॉन्ड बनता है वो डोनेटिंग ग्रुप के तो क्लोज बनता है और विड्रॉइंग ग्रुप के अवे बनता है, यानी कि कुछ इस तरीके से यहां पर होगा, ये OME, यहां पर COH। Clear है भाई? ये COH इस तरीके से बनेगा। अब क्या करना है, ऑब्वियसली बात है यहां पर तो डबल बॉन्ड है ही नहीं, यहां नहीं है, यहां पर ये डोनेटिंग साइट है तो इसको रिड्यूस करेगा, इसका ओजोनोलिसिस होगा, यहां पर O3 Me2S show किया है तो एल्डिहाइड बनाकर आना है, यहां पर OH और इधर इस तरीके से ले चलो, यहां पर COH है, ठीक है, और इधर क्या आएगा, डबल बॉन्ड O और OME। Clear है भाई? ये आपका प्रोडक्ट यहां पर बन जाएगा, एस एल्डिहाइड बनेगा और OME जो मेंशन था वो बनेगा। क्लियर है? सिंपल सी बेसिक सी रिएक्शन। तो ये आपके अल्कीन्स के बारे में बातें हो गई है। अब एक और लास्ट पार्ट हम पढ़ लेते हैं, that is oxidation of ketone. इसे भी समझ लेते हैं बच्चे। यहाँ पर आपके पास क्या होता है, आर वन होता है, डबल बॉन्ड आर हो गया, यहाँ सॉरी कार्बन कार्बोनिल हो गया, यहाँ पर बच्चे मान लो MCPBA आपको डाल दिया, या फिर क्या डाल दिया, एक ये हो सकता है ना, ध्यान रखना, या तो MCPBA use होगा बच्चे, या फिर यूज होगा H2O2, मगर एसिडिक मीडियम में, एसिडिक मीडियम में यहाँ पर यूज होता है। ये क्या करा देते हैं, ये करा देते हैं सर बेयर विलेजर ऑक्सीडेशन। समझेंगे सारी कहानी बड़े प्यार से, इत्मीनान से, सब समझ में आएगा। बेसिकली होता क्या है, एक ऑक्सीजन बीच में फंसा देते हैं R2, इसके बीच में फंसाएंगे R1 या R2, कैसे पता लगेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। थोड़ा सा पहले मैं आपको मैकेनिज्म की झलक दिखा देता हूं। क्या दिखा देता हूं, एक मैकेनिज्म की झलक दिखा देता हूं, क्योंकि वो यूज होगी, है ना। जैसे कि मान लो मेरे पास ये है R1 है, ये कार्बोनिल है, ये R2 है। यहाँ पर हमने क्या लिया, वही पर बेंजोइक एसिड लिया है, तो यहाँ पर क्लोरीन ले लिया, यहाँ पर कार्बोनिल ले लिया, O, O H ले लिया, बोलो हाँ या ना, इस तरीके का हमने ले लिया भाई। अब यहाँ पर पर्टिकुलरली ये जो आपका है ये क्या करेगा, इसके ऊपर अटैक करेगा और यहाँ से ये रेजोनेंस हो जाएगा। आइए देखते हैं आगे स्टेप बाय स्टेप चलो। अब यहाँ पर क्या करो आप, यहाँ पर आप एक बार इसको पी एच सी एल ही ले लो, है ना, इस तरीके से ले लेते हैं हम। और यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर ये ओ है, इधर एच हो गया, ये प्रोटोनेट है क्योंकि, और इधर क्या बनेगा सी ओ नेगेटिव, और बच्चे इधर आर वन एंड इधर आर टू, ठीक है। अब ये इंट्रामोलिकुलर प्रोटॉन ट्रांसफर होंगे, इंट्रामोलिकुलर, इंट्रामोलिकुलर प्रोटॉन ट्रांसफर, ठीक है, इस तरीके से। इस आर वन आर टू को ना एक काम करो, थोड़ा सा और अच्छे से दिखाते हैं। यहाँ पर आर वन आर टू दिखा दिया और यहाँ पर आर वन दिखा दिया, क्लियर है भाई। अब यहाँ पर बच्चे ये प्रोटॉन वहां चला गया, तो यहाँ पर ये P H as it is, यहाँ पर ये क्लोरीन था, ये कार्बोनिल था, ठीक है जी, यहाँ पर ये ऑक्सीजन था, ये ऑक्सीजन था, ठीक है। इधर जाकर ये क्या बन रहा था, ये ओ एच बन रहा था, और यहाँ पर क्या बन रहा था, आर वन हो गया, ये हो गया बच्चे आर टू। अब क्या होता है, ये माइग्रेट होते हैं, ये इधर जाता है, ठीक है, और ये वापस से बाहर निकल जाता है, यानी कि आपको प्रोडक्ट क्या मिल जाता है, C L P H C double bond O negative मिलता तो वो ओ एच बन जाता है, और यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, आर टू मिल गया, ऑक्सीजन मिल गया। यहाँ पर बेसिकली क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बाहर आएगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पर आएगी, कार्बोनिल बनेगा, और ये H वापस से इस O negative को लगेगा, तो यहाँ पर आपके पास डबल बॉन्ड O और ये क्या हो गया, आर वन हो गया, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ भाई, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बाहर आई है, ध्यान से समझो, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर लोन पेयर यहाँ पर वापस आए और आर टू माइग्रेट कर गया, तो बेसिकली आपका क्या बन गया, इधर ये प्रोसेस हो गई कि इसके बीच में ऑक्सीजन लग गया, इसके बीच में ऑक्सीजन लग गया, यही हमारा प्रोडक्ट है। यहाँ पर देखो आर टू ओ कार्बोनिल और आर वन, ठीक है। अब ध्यान रखना कि ये माइग्रेट कौन करेगा, माइग्रेट कौन करेगा ये मैं आपको बता देता हूँ। ध्यान रखना, अगर दो चांसेस आपके पास आ रहे हैं, पहले यहाँ पर हम लिख लेते हैं, more electron withdrawing group, more electron donating group will be migrate, will be migrated, वो पहले जाएंगे, ठीक है। मान लो आपके पास दो लोग हैं, आपको बीच में ऑक्सीजन फंसाना है, है ना। अगर यहाँ पर हम कहेंगे, यहाँ पर अगर हमने ये किया है तो हम ये कहेंगे ये R two more donating group था, R two more electron donating group था, ठीक है, मोर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप था। इसीलिए अब हम डायरेक्ट ट्रिक क्या यूज करते हैं, जो ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होगा उसके बीच में ऑक्सीजन फंसा देंगे, बस इतना सा काम। मान लो टर्सरी है और एक सेकेंडरी है तो टर्सरी वाले के बीच में फंसा देंगे, एक सेकेंडरी और एक प्राइमरी है तो सेकेंडरी वाले के बीच में फंसा देंगे। इस तरीके से मान लो एग्जांपल हम लेते हैं मोर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप भी माइग्रेटेड, या फिर हम लिख लेते हैं oxygen will inserted.
From more electron donating group side, more electron donating group side से ऑक्सीजन का आना हम कर देंगे। जैसे कि ये एक एग्जांपल है, CH3 और H, H के बीच में इंसर्ट नहीं होगा, यहां पर कहां इंसर्ट होगा, यहां पर CH3 ज्यादा डोनेटिंग ग्रुप है तो हम क्या कहेंगे, यहां पर CH3O carbonyl और यहां पर H, ये हमारा प्रोडक्ट हो गया। यहां पर ये CH3 और यहां पर देखो तीन CH3, एक दो तीन, ये क्या है टर्शरी, टर्शरी वाले के बीच में, टर्शरी और सेकेंडरी में टर्शरी को चुनना है, उसके बीच में डालना है, सेकेंडरी और प्राइमरी के बीच में सेकेंडरी को डालना है। तो यहां पर अगर हमसे पूछा जाएगा तो हम क्या करेंगे भाई, यहां पर कितने अल्फा हाइड्रोजन है, नो अल्फा हाइड्रोजन से स्टेबलाइज होता है, नो अल्फा हाइड्रोजन का डोनेटिंग साइड लेकर आता है, तो इधर ऑक्सीजन आएगा, यहां पर CH3 आएगा। बोलो हाँ या ना, क्लियर है। मान लो यहां पर आपके पास इस तरीके से है, ये पीएच है, ये जस्ट पीएच है और यहां पर OME है, ठीक है। यहां पर पीएच किस तरीके से होगा, ये कुछ इस तरीके से होगा। अब कौन सा ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप ज्यादा है, तो भैया ऑक्सीजन इसके बीच में इंसर्ट कर दो, सीधा सा ये प्रोडक्ट हम बनाकर आ जाएंगे। ध्यान रखना ये वाला प्रोडक्ट हम बनाकर आ जाएंगे, कुछ नहीं करना, मोर डोनेटिंग साइट के ग्रुप के बीच में हमें डालना है। क्लियर है भाई। चलिए जैसे यहां पर क्या करेंगे सर, ये हो गया, ये वाला एक कार्बन कार्बन है, ये एक कार्बन है, ये प्राइमरी कार्बन है, ये सेकेंडरी कार्बन है, ये कार्बन की डोनेटिंग साइट इधर CH3 लगा हुआ है भाई, ये CH3 है, इधर दो अल्फा हाइड्रोजन है, जबकि ये सिर्फ दो अल्फा हाइड्रोजन से डोनेटेड है ये कार्बन, और ये कार्बन कितनों से डोनेटेड है, एक CH3 से और एक इससे। तो इस साइड ऑक्सीजन को इंट्रोड्यूस करना है, यानी कि यहां पर ऑक्सीजन को इंट्रोड्यूस करना है। ध्यान रखना फाइव मेंबर की जो रिंग है बच्चे अब वो सिक्स मेंबर की बन जाएगी, इस तरीके से जाएगा, ठीक है। ऑक्सीजन के यहां पर आपका क्या होगा CH3, जो ये वाला CH3 था वो यहां सरक गया, ऑक्सीजन बीच में आकर बैठ गया। बोलो हाँ या ना। बिल्कुल तरीके से लेकर चलना है, बिना किसी रोक टोक के, बिना किसी दिक्कत के। एक एग्जांपल और देख लेते हैं। हाँ, ये बिल्कुल प्यारा सा छोटा सा एग्जांपल। हाँ, MCPBA की जगह हो सकता है वो H2O2 acidic medium में मेंशन कर दे, तब भी आप लेकर जाओगे क्या बेयर विलेजर ऑक्सीडेशन। जल्दी बता दें ऑक्सीजन कहां पर डालोगे, इस साइड या इस साइड? सर ये तो क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, और ये क्या है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। OME donate करता है, NO2 खींचता है, तो हमें ऑक्सीजन का इंट्रोडक्शन कहां करना था, कहां करना था, more electron donating group side में, यानी कि ये प्रोडक्ट बनेगा। और घबराना नहीं है प्रोडक्ट से तो बिल्कुल भी। ये NO2 बच्चे यहाँ पर, ये कार्बोनिल और यहाँ पर ऑक्सीजन, इसको थोड़ा सा तरीके से बना लो भाई।
ये NO2 यहाँ पर इस तरीके से ये रहा, ये कार्बोनिल यहाँ पर, ये बच्चे ऑक्सीजन यहाँ पर इस तरीके से। अब क्या दिखा दोगे, OME दिखा दोगे, ठीक है। ये होता है कीटोन का ऑक्सीडेशन। सिंपली हमें चीजें करनी थी। अब आपको क्या करना है, एक छोटे-छोटे पॉइंट्स याद रखना है। ये बहुत छोटी है, शॉर्ट आपके बिल्कुल एकदम क्रिस्प हमने रखा है ताकि इस टाइम पर आप इसको अच्छे से सस्टेन कर सको, ठीक है भाई। तो ये इनको सारी चीज़ों को ध्यान रखना, जो जो चीज़ें, जो जो पॉइंट्स आपने पढ़े उन सारी पॉइंट्स की कीमत रखना है ना। और प्लीज़ रिवाइज करते रहो चीज़ों को, रिवाइज जितना ज़्यादा हो सके करते रहो, क्योंकि पढ़ा हुआ तो हमें गलत करना ही नहीं है। आप रिवीजन का इम्पोर्टेंस समझ गए होंगे ना, बार बार इतना बोल चुका हूँ तो समझ गए होंगे, तो कृपया करके रिवीजन पे ध्यान दें। अब ऐसा नहीं सोचना कि सर मेरे को बहुत टाइम लग रहा है रिवीजन का इसलिए मैं रिवीजन ही नहीं करूँगा, वो तो बिल्कुल ही नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। टाइम लगेगा, धीरे धीरे कम भी लगेगा, ठीक है। तो शॉर्ट नोट्स बनाने लगो चैप्टर के, कोई चैप्टर रिवाइज करते हो तो कोशिश करो उसके शॉर्ट नोट्स बना लो। मान लो कोऑर्डिनेशन रिवाइज करने बैठे तो उसके साथ साथ शॉर्ट नोट्स बना लो, तो अगली बार पहले शॉर्ट नोट्स पढ़ो, पहले शॉर्ट नोट्स पढ़ो और फिर शॉर्ट नोट्स पढ़ते वक्त देखो अच्छा हाँ यार यहाँ पे और भी कुछ बात बताई थी, तो जाकर अपने फुल नोट्स देख लो कि अच्छा हाँ ये एक्स्ट्रा बात थी। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलते रहिए, काम करते रहिए, कीप गोइंग, है ना। आप अच्छा कर रहे हैं, ये खुद को एक थोड़ा सा भरोसा दिलाना होता है, ये अपने आप को भरोसा दिलाते रहिए, है ना। अच्छे से मेहनत करते रहिए, स्वस्थ रहिए, तंदुरुस्त रहिए, मन लगा के पढ़िए, जरूर अच्छा होगा, ठीक है। काम करते रहिए। Thank you so much. उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर पसंद आया होगा। अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए। Take care, bye.